हेलो दोस्तों, welcome to Greatscholarsacademy. मैं हूं Sunny Jain, welcome करता हूं आपका चैप्टर नंबर टू Macroeconomics में, जिसका नाम है some basic concept of macroeconomics. Basically हम यहाँ पर फर्स्ट चैप्टर का ही एक्सटेंशन पढ़ने वाले हैं। फर्स्ट चैप्टर में आपको ये बताया गया कि Macroeconomics क्या होती है और microeconomics क्या होती है। अब यहाँ पर हम कुछ बेसिक कंसेप्ट्स पढ़ने वाले हैं। इससे छोटे-छोटे दो-दो तीन-तीन नंबर के क्वेश्चंस बनते हैं और कहीं ना कहीं एग्जाम्स में आगे जो वर्ड्स यूज होने वाले हैं उसको समझने में बहुत ही ज़्यादा हेल्प करते हैं। तो सबसे पहले हम देखो यहाँ पर क्या-क्या चीज़ें पढ़ने वाले हैं। यहाँ पर हम सबसे पहले पढ़ने वाले हैं क्लासिफिकेशन ऑफ गुड्स के बारे में, यानी गुड्स कितने तरीके के होते हैं, हम उन्हें किस-किस तरीके से क्लासीफाई या ग्रुप बनाकर बांट सकते हैं। तो हमारे पास है फाइनल गुड्स और इंटरमीडिएट गुड्स, यानी बनकर तैयार हुए या रॉ मटेरियल जैसे, कंजप्शन गुड्स जिसे हम कंज्यूम करते हैं, कैपिटल गुड्स जो कहीं ना कहीं रॉ, सॉरी मशीनरी की तरह यूज़ होते हैं। उसके बाद कंजप्शन एक्सपेंडिचर क्या होता है, इन्वेस्टमेंट के कंपोनेंट्स क्या होते हैं, स्टॉक और फ्लो किसे कहते हैं, हमारी इकोनॉमी में कितने सेक्टर्स होते हैं, उसके बाद ये सेक्टर और फ्लो एक दूसरे में कैसे करते हैं, यानी कि कैसे एक सेक्टर से सामान दूसरे सेक्टर में जाता है, एक सेक्टर कैसे दूसरे सेक्टर पर डिपेंड करता है, और सर्कुलर फ्लो ऑफ इनकम का मतलब है कि आपके यहाँ पर पैसा इन सेक्टर्स के बीच में कैसे फ्लो करता है। ये सारी चीज़ें हम यहाँ पर पढ़ने वाले हैं। बेसिकली आगे जो नेक्स्ट चैप्टर है वो है national income. तो national income के एंगल से भी आपको ये सारे के सारे कंसेप्ट्स टिप्स पर होने चाहिए। जब हम जब national income को कवर अप करें तो आपको ये पता होना चाहिए कि भाई बेसिक चीज़ें या जो वर्ड्स हम यूज़ कर रहे हैं उसका लॉजिक क्या है। अगर हम वो वर्ड्स याद नहीं होंगे तो आपको आगे जाकर चैप्टर समझने में प्रॉब्लम आ सकती है। तो सबसे पहले हम शुरुआत करते हैं क्लासिफिकेशन ऑफ गुड्स। गुड्स का मतलब बेसिकली होता क्या है? सामान। सामान मतलब जो भी आप सामान मार्केट से परचेज कर रहे हो वो सब चीजें। अब इसको आप ऐसे समझो जैसे मिल्क, ओके, तो जैसे अब आप दूध खरीद रहे हो मार्केट से, मिल्क खरीद रहे हो, मैंने एक गिलास दूध खरीदा, मैं उस दूध को पी गया, ओके हो गया, तो वो खत्म हो गया, वो आगे कहीं और यूज नहीं होगा। तो मैं उसको कहूंगा कि भैया वो फाइनल गुड है। फाइनल गुड का मतलब अब इसका आगे कोई और यूज नहीं होने वाला, वो दूध मैंने पी लिया और उसको फर्दर मैं रिप्रोड्यूस या उससे कोई चीज नहीं बना सकता। ओके, अब आ जाता है इंटरमीडिएट गुड्स। इंटरमीडिएट गुड्स का मतलब वही दूध चाय वाले ने खरीदा, वही दूध चाय वाले ने खरीदा और उससे उसने चाय प्रोड्यूस करी और मार्केट में सेल कर दी। तो अब उस चाय वाले के लिए बेसिकली वो दूध क्या है? रॉ मटेरियल है। तो रॉ मटेरियल है तो हमने उसे क्या वर्ड यूज किया? इंटरमीडिएट गुड्स। तो हमारे पास गुड्स की दो क्लासिफिकेशन है, end use of classification of goods, consumer goods और कैपिटल गुड्स। क्लियर मेरी बात? तो इसी तरीके से हम यहां पर लिखते हैं countless number of goods are produced and consumed in the economy. These are like shoes, shirts for children, machine and tools for farms and firms, guns and ammunition for defense, ships, airplanes for tourists and so on. दुनिया भर की चीजें हैं जो हम बना रहे हैं, प्रोड्यूस कर रहे हैं, मैन्युफैक्चर कर रहे हैं, ये सब गुड्स हैं। Different goods show different characteristics, हर एक गुड्स की अलग-अलग करैक्टरिस्टिक्स है। Goods can be classified depending on their end use. इस लाइन को अंडरलाइन कर लो, सर्कल कर लो कि आने के आखिरी में उस गुड्स का क्या हुआ, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। मैंने आपसे कहा कि आखिरी में वो दूध का गिलास मैंने पी लिया, पी लिया, आगे जाकर अब उसका कुछ नहीं हो सकता, तो नहीं हो सकता तो वो हो गया आपका फाइनल गुड्स। लेकिन वही दूध चाय वाले ने खरीदा, वो अभी कंज्यूम नहीं हुआ, अभी वो क्या हो रहा है, अभी वो रॉ मटेरियल की तरह काम आ रहा है, अभी वो आगे जाकर फर्दर प्रोड्यूस होने वाला है, फर्दर प्रोड्यूस होने वाला है, तो वो अभी होगा इंटरमीडिएट गुड्स। क्लियर मेरी बात? तो इसलिए हमने वर्ड यूज किया, ये है वो प्रोड्यूसर, ये गुड्स कौन यूज करने वाला है? प्रोड्यूसर। तो फाइनल गुड्स दो तरीके के हो सकते हैं, फाइनल गुड्स भी दो तरीके के हो सकते हैं, एक है consumer goods used by consumer, एक है capital goods used by producer. Example के तौर पर अब मैं आपको यह समझाऊं कि जैसे मैंने एक जूसर मिक्सर, है ना, जूसर मिक्सर खरीद लिया, अब मैं उससे घर में बैठकर जूस निकाल रहा हूं और पी रहा हूं, तो वो जूसर मिक्सर मेरे लिए क्या है? कंज्यूमर गुड्स। डन हो गया। लेकिन अगर वही जूसर मिक्सर एक जूस वाले ने खरीदा, वो उसके लिए एसेट बनेगी, एसेट बनेगी मतलब अब वो उससे कहीं ना कहीं फर्दर प्रोडक्शन करेगा और वो आगे जाकर मार्केट में सेल करेगा। तो फाइनल कंज्यूमर गुड्स जो कंज्यूमर ने कंज्यूम किया और वो कंज्यूमर अपनी सेटिस्फैक्शन को पूरा करने के लिए यूज कर रहा है। फाइनल प्रोड्यूसर गुड्स क्या हुआ? प्रोड्यूसर ने खरीदा, वो उसे फिक्स्ड एसेट की तरह काम कर रहा है, आगे वो उस जूसर मिक्सर को नहीं बेच रहा, उससे जूस बनाकर बेच रहा है। तो बेसिकली क्या हुआ, वो जो आपका जूसर मिक्सर है वो है फाइनल प्रोड्यूसर गुड्स। बेसिकली वो प्रोड्यूसर के लिए एसेट का काम करेगा। एसेट का काम करने का मतलब क्या हुआ, वो डेली उस जूसर मिक्सर को यूज करेगा, उससे जूस बनाएगा और आगे जाकर मार्केट में सेल करेगा। तो देखो, कंज्यूमर गुड्स आपको डायरेक्ट सेटिस्फैक्शन देने वाले, shirt produce, uh, purchase for personal use, used for further production, goods and services like a swimming, uh, sewing machine purchased by a tailor. तो एक सिलाई की मशीन एक टेलर ने खरीदी है, उससे वो डेली कपड़े बनाएगा और आगे जाकर मार्केट में सेल करेगा। अब आ जाते हैं इंटरमीडिएट गुड्स। ये बेसिकली रॉ मटेरियल है, जो कपड़ा वो खरीद रहा है, जो कपड़ा वो खरीद रहा है वो है आपका रॉ मटेरियल। डेली उससे शर्ट बनाएगा और बेचेगा। वो कपड़ा आप रीयूज नहीं कर रहे, आपने उस कपड़े से एक बार फिनिश गुड्स बनाया और आगे बेच दिया। तो यूज्ड फॉर रीसेल, या आपने कपड़ा खरीदा ही आगे बेचने के लिए, लेकिन आपने वो जूसर मिक्सर या सिलाई मशीन जो खरीदी थी वो आगे बेचने के लिए नहीं खरीदी थी, इसलिए वो तो हो गया फाइनल गुड्स। और जो सामान आपने आगे बेचने के लिए खरीदा है वो हो गया आपका इंटरमीडिएट गुड्स। तो machine purchased by a dealer for resale. अब भाई सपोज करो जैसे आपके ये कार बेचने वाले हैं, शोरूम खोल लेते हैं, तो बेसिकली ये कार खरीद रहे हैं कंपनी से ताकि वो आपके आगे बेच पाएँ, तो बेसिकली ये इनका काम है। तो ये तो हो गया इनके लिए इंटरमीडिएट गुड्स, क्योंकि इन्होंने इस गुड्स को आगे बेचने के लिए खरीदा है। लेकिन अगर कोई मशीन मैंने खरीदी है जिसे मुझे आगे सेल नहीं करना, वो आपकी बनेगी फाइनल गुड्स। तो end use, end user of goods can be producer as well as consumer. तो आखिरी कंज्यूमर, आखिरी यूजर कौन हो सकता है? कंज्यूमर भी हो सकता है और प्रोड्यूसर भी हो सकता है। स्विंग मशीन मैंने अपने घर के लिए खरीद ली तो वो कंज्यूमर गुड बन गई, और अगर वही किसी टेलर ने खरीद ली तो वो प्रोड्यूसर गुड्स बन गई। Durable capital goods purchased by the government for defence services are treated as intermediate goods. तो अगर ड्यूरेबल कैपिटल गुड्स कोई मशीनें वगैरह खरीद रहा है एक गवर्नमेंट जो है और वो उससे डिफेंस वगैरह में यूज करने की कोशिश कर रही है, तो हम उसे इंटरमीडिएट गुड्स ट्रीट करने वाले हैं ताकि वो आगे कहीं फर्दर प्रोडक्शन में काम आएगी या फर्दर उससे कोई सामान बनने वाला है। ओके, इसके बाद आपके पास आ जाता है final goods. Final goods are those goods which have crossed the boundary line of production. मैं आपको थोड़ा सा इसका एक समरी दे देता हूं ताकि आपको ये क्लियर कट समझ में आ जाए। हम मान लेते हैं एक है फाइनल गुड्स और एक हम यहां पर मान लेते हैं intermediate goods. Okay, final goods को समझो जो बिल्कुल बनकर तैयार है, ready for sale. Ready for sale का मतलब जैसे मैं एक शर्ट खरीदने गया हूं, ओके, शर्ट खरीदने का मतलब क्या है? शर्ट खरीदने का मतलब समझो, आज मैं मार्केट में गया, एकदम शर्ट बिल्कुल पैक थी, बटन शटन सब लगे हुए थे, उसके बाद हर चीज उसके अंदर तैयार थी, तो वो बिकने के लिए तैयार है, रेडी फॉर सेल। अब ये जो है इसके ऊपर क्या कोई काम होना बाकी होगा? कोई प्रोडक्शन, कोई बटन लगाने, कोई प्रेस करना, कोई बाकी होगा? नहीं। तो ये प्रोडक्शन लाइन को क्या कर चुकी होगी? ये क्रॉस कर चुकी होगी। प्रोडक्शन बाउंड्री को, प्रोडक्शन लाइन को ये क्या कर चुकी होगी? क्रॉस। इस प्रोडक्शन लाइन को क्रॉस करने का मतलब क्या है कि अब इसके ऊपर कोई एक्स्ट्रा काम आपको नहीं करना, ये बनकर तैयार है, it is ready for sale. तो यहां पर अब इसके अंदर कोई वैल्यू ऐड नहीं होनी, कोई कीमत ऐड नहीं होनी, वैल्यू इज नॉट एडेड। अब इसके अंदर कोई वैल्यू ऐड नहीं होनी। यानी शर्ट बनकर तैयार है, सारा जो खर्चा होना था वो हो चुका है, अब इसके ऊपर एक रुपया भी मैंने एक्स्ट्रा खर्च नहीं करना, नहीं करना तो ये प्रोडक्शन बाउंड्री लाइन को क्रॉस कर चुकी है, मेरी फैक्ट्री से बाहर निकल चुकी है और it is ready for sale. हो गया क्लियर। अब आ जाते हैं इंटरमीडिएट गुड्स पे। सबसे पहले it is not ready for sale, ये रेडी फॉर सेल नहीं है, अभी बटन लगना बाकी है, प्रेस होना बाकी है, पैक होना बाकी है, ये सब चीज़ें। उसके बाद अभी इसने प्रोडक्शन बाउंड्री लाइन को क्रॉस नहीं किया, मतलब अभी ये और ना कोई ना कोई किसी प्रोसेस से गुजरने वाली है, अभी इसको कुछ ना कुछ काम करना बाकी है। और वैल्यू इज नॉट एडेड, अभी यहां पर तो वैल्यू ऐड होगी, यहां पर तो वैल्यू ऐड नहीं होनी थी क्योंकि बनकर तैयार थी, यहां पर तो अभी काम बाकी है, तो अभी भी यहां पर वैल्यू ऐड होना भी बाकी है। क्लियर मेरी बात? तो बिल्कुल एज it is यूं की यूं डेफिनेशन आपकी यहां पर मेंशन करेगा। तो देखो लिखता क्या है, लिखता है final goods are those goods which have crossed the boundary line of production are ready for use by the final user. ये वो गुड्स हैं जो बनकर तैयार हैं, जो बाउंड्री लाइन को क्रॉस कर चुके हैं और जो यूजर को यूज करने के लिए एकदम तैयार हैं, इसमें कोई वैल्यू ऐड करना बाकी नहीं है। Who are the final user, कौन हो सकते हैं फाइनल यूजर? कोई भी हो सकता है। मैंने आपको कहा मैं अपने पर्सनल यूज के लिए खरीद रहा हूं तो वो हो गया आपका कंज्यूमर, और अगर मैं फैक्ट्री के लिए एसेट्स खरीद रहा हूं वो हो गया आपका प्रोड्यूसर। क्लियर मेरी बात? तो classification of goods, final consumer goods, final producer goods. Final consumer goods वो गुड्स जो आपने डायरेक्ट सेटिस्फैक्शन के लिए खरीदे हैं, फाइनल प्रोड्यूसर गुड्स वो गुड्स जिसने आपने कहीं ना कहीं फर्दर प्रोडक्शन प्रोसेस में यूज करना है। By the producer generally as fixed assets in the process of production. ये मैंने आपको ऊपर ही बता दिया था कि वो जूसर मिक्सर मेरी एसेट की तरह काम करेगा, एसेट की तरह काम करेगा तो मैं एसेट्स को आगे बेचने के लिए नहीं खरीदता। क्लियर? उसके बाद एक्सपेंडिचर ऑन फाइनल गुड्स, जब भी मैं एक्सपेंडिचर करता हूं तो उसको नाम क्या देता हूं? तो जब भी कंज्यूमर कोई खर्चा करेगा, कंज्यूमर गुड्स के ऊपर कोई कंज्यूमर खर्चा करेगा तो हम उसे कहेंगे फाइनल कंज्यूमर एक्सपेंडिचर। और उसके बाद expenditure on final producer goods, जब भी प्रोड्यूसर कोई फाइनल गुड्स पर खर्चा करेगा तो वो एसेट्स खरीद रहा है, एसेट्स में पैसा इन्वेस्ट कर रहा है, इन्वेस्ट कर रहा है तो हम उसको नाम देंगे इन्वेस्टमेंट एक्सपेंडिचर। याद रखने का तरीका है, प्रोड्यूसर ने एसेट खरीदी है, एसेट में पैसे इन्वेस्ट करे हैं, इसलिए प्रोड्यूसर जो फाइनल गुड्स पे खर्चा करता है उसे हम कहते हैं इन्वेस्टमेंट एक्सपेंडिचर। क्लियर हो गया? तो आपका total expenditure on final goods कैसे बनेगा? Consumption expenditure plus investment expenditure. Clear हो गया मेरी बात? इसके बाद आपके पास आ जाता है ये प्रोडक्शन बाउंड्री। प्रोडक्शन बाउंड्री हम बड़ी देर से यूज कर रहे हैं, ये है क्या? सीधी भाषा में भाई ये मेरी फैक्ट्री की प्रोडक्शन लाइन है, मैं एक शर्ट खरीद रहा हूं तो शर्ट का कपड़ा खरीदा, उसे कटिंग करी, उसे स्टिच करा, बटन लगाए, प्रेस करे, जब तक ये काम चलता रहेगा ये मेरी प्रोडक्शन बाउंड्री है।
जब वो बनकर तैयार है, पैक होकर डब्बे में रखी गई है, मतलब प्रोडक्शन बाउंड्री उसने क्रॉस कर ली, अब सिर्फ इसे बिकना है। तो production boundary is an imaginary line, imaginary line है, thought process around the production sector which depicts the nature of goods produced in the sector. It is distinguish, it is used to distinguish final goods from the intermediate goods. जब तक वो प्रोडक्शन बाउंड्री के अंदर घूमता रहेगा वो इंटरमीडिएट गुड्स है, और जब वो बनकर तैयार हो जाएगा, इस प्रोडक्शन लाइन से बाहर निकल जाएगा, तब वो आपका बन जाएगा फाइनल गुड्स। तो देखो, फार्मर ने वीट बनाया, उसके बाद वो वीट आपने आटा चक्की वाले को दे दिया, वो वहाँ से उसने उसे बेकरी वाले को बेच दिया, बेकरी ने ब्रेड बनाया और ब्रेड बनाकर वो कस्टमर को बेच दिया। तो बेसिकली जब तक ये अंदर घूम रहा था, जब तक ये ब्रेड बनकर तैयार नहीं हुआ था, जब तक ये बाउंड्री लाइन के अंदर चल रहा था, और बाउंड्री लाइन के अंदर चल रहा था तो ये सब तो इंटरमीडिएट गुड्स थे, goods within the boundary line of a production. और जब ये कस्टमर ने खरीद लिए, जब ये कस्टमर ने खरीद लिए तो ये बन गए आपके फाइनल गुड्स। अब माइंड में आ रहा होगा सर अगर यही रेस्टोरेंट वाला खरीदता और इससे सैंडविच बना देता तो क्या होता? तो भाई बिल्कुल सिंपल है, जब वो रेस्टोरेंट वाला खरीदता तो ये रेस्टोरेंट वाला भी इंटरमीडिएट गुड्स में इंक्लूड हो जाता और जो वो सैंडविच बनता वो आपका फाइनल गुड्स होता। क्लियर मेरी बात? तो ये सिर्फ एक एग्जाम्पल है, आप इसको कितना भी स्ट्रेच करना चाहो उतना ही डिटेल में स्ट्रेच कर सकते हो। What do we mean when we say that final goods have crossed the boundary line of production? इसका क्या मतलब है कि भाई फाइनल गुड्स ने बाउंड्री लाइन ऑफ प्रोडक्शन खर्च कर लिया है? इसका मतलब ये है we mean that this goods out of the process of production और प्रोसेस ऑफ वैल्यू एडिशन। सीधी भाषा में अब इसके ऊपर कोई वैल्यू ऐड नहीं होनी, तो ब्रैकेट में लिखो no value is to be added. मैंने आपको डिफरेंस में भी लिखवा दिया, no value is to be added. अब इसके अंदर कोई भी वैल्यू ऐड नहीं होनी। डन मेरी बात। उसके बाद आपको एग्जाम्पल इतना डिटेल में स्टडी करने की जरूरत नहीं है, मैंने आपको ये एग्जाम्पल से समझा दिया। इंटरमीडिएट गुड्स कौन से होंगे? जो तीन बातें मैंने डिफरेंस में लिखवाई थी वही तीन बातें हम एक्सप्लेनेशन में लिखेंगे। इंटरमीडिएट गुड्स वो गुड्स हैं जिन्होंने बाउंड्री लाइन को क्रॉस नहीं किया। Value is still to be added, अभी भी इसमें वैल्यू ऐड होना बाकी है, और जो अभी भी बनकर तैयार नहीं। Intermediate goods are those goods which are purchased by one firm from another firm. Intermediate goods वो गुड्स होते हैं जो एक फैक्ट्री खरीदती है दूसरी फैक्ट्री से। क्यों? क्योंकि आपको अभी भी कोई ना कोई सामान प्रोड्यूस करना। मैंने कहा आटा चक्की वाले से बेकरी वाले ने आटा खरीदा, एक फर्म ने दूसरी फर्म से सामान खरीदा क्योंकि उसे रॉ मटेरियल चाहिए था। रॉ मटेरियल भी आपको दूसरी फर्म ही प्रोवाइड करेगी एज रॉ मटेरियल और एज गुड्स फॉर रीसेल।
तो shirt are purchased by firm X and from Y for resale are intermediate goods because value is yet to be added through resale. Likewise, wood purchased by the carpenter for making chair is an intermediate goods because wood is as a raw material for making chair, value add होनी बाकी है by converting it into chair. Non inclusion in national income, इसको इंपॉर्टेंट लिख लो। हम कभी भी इंटरमीडिएट गुड्स की वैल्यू को national income में काउंट नहीं करते। अब आप इसको ऐसे समझो कि जब हम national income का नेक्स्ट वाला चैप्टर पढ़ने वाले हैं तो ये वहां पर पॉइंट आएगा ही आएगा। तो इसी आपको क्या याद रखना है, हम फाइनल गुड्स की वैल्यू को तो national income में लिखते हैं और इंटरमीडिएट गुड्स की वैल्यू को, रॉ मटेरियल की वैल्यू को इंक्लूड नहीं करते national income में। तो जब मैं ये डिफरेंस लिख रहा हूं तो फोर्थ पॉइंट और ऐड कर लो, included in national income. Bullet points तैयार हो जाएंगे आपके, आपको कभी भी दिक्कत नहीं आएगी। लेकिन not included in national income. Clear मेरी बात? यहां तक कोई डाउट? ओके, अगर कोई डाउट हो एक बार वीडियो को पॉज करें, एक बार पीछे से दोबारा रिमाइंड कर लें ताकि आपको ये, अ, फाइनल गुड्स और इंटरमीडिएट गुड्स बिल्कुल माइंड में स्टक हो जाए, चिपक जाए। तो लिखता है accordingly intermediate goods are not included in the estimation, there would be double counting of the problem. मैं इसको आपको एग्जांपल से समझाता हूं, आपको बिल्कुल क्लियर कट समझ में आएगा। सपोज, सपोज मैंने एक रबड़ ली, रबड़, ये हम इसको मान लेते हैं रबड़, इसकी कीमत थी वन थाउजेंड रुपीज, ओके। इससे मैंने बना दिया टायर, टायर, इसकी कीमत ऐसे टू थाउजेंड रुपीज, डन। अब मैंने टायर बनाया है रबड़ से, तो जब मैं टायर की कीमत डिसाइड कर रहा हूंगा तो क्या उसके अंदर रबड़ की कीमत इंक्लूड होगी या नहीं होगी? जाहिर सी बात है भाई, जब मैंने रॉ मटेरियल ही रबड़ लिया है और उससे मैंने ये टायर बनाया है, तो जब टायर की कीमत डिसाइड हो रही होगी तो रॉ मटेरियल की कॉस्ट इसी में इंक्लूड होगी। क्लियर है मेरी बात? और अब ये टायर मैंने जाकर कार में लगा दिया, किस में लगा दिया मैंने ये कार? ये टायर मैंने लगा दिया जाकर कार, और कार की कीमत मैं मान लेता हूं दो लाख रुपए। क्लियर मेरी बात? अब मैं आपसे एक क्वेश्चन पूछूं सिंपल, भाई देश में कितना सामान बना, मेरे देश में कितना सामान बना, तो आपके पास क्या आंसर होगा? भाई क्या मैं तीनों चीजों को जोड़ दूं? क्या मेरे देश में दो लाख तीन हजार रुपए का सामान बना?
नहीं। क्यों? क्योंकि रबड़ से टायर बना, इस टायर में रबड़ की कीमत इंक्लूड होगी, ये टायर जाकर कार में लग गया, इस कार की कीमत में टायर की कीमत इंक्लूड होगी, तो अल्टीमेट मेरे देश में सिर्फ दो लाख रुपए का सामान बना है। इसलिए वो क्या कहता है कि अगर आप इंटरमीडिएट गुड्स की वैल्यू भी, रॉ मटेरियल की वैल्यू भी बार-बार जोड़ते रहोगे कि आपके देश में ये भी बना, ये भी बना, अरे जाकर लगा तो वो कार में ही ना। तो बेसिकली अगर आप बार-बार उस कीमत को जोड़ते रहोगे तो आप उसे क्या कर रहे हो, दो बार काउंट कर रहे हो, डबल काउंटिंग की प्रॉब्लम अराइज होगी। क्या अराइज होगी? डबल काउंटिंग की प्रॉब्लम। हकीकत में आपके देश में इतना सामान नहीं बना, आपके देश में बना है सिर्फ दो लाख रुपए का सामान। क्लियर मेरी बात? कोई डाउट? तो इसलिए उसने कहा कि अगर आप इंटरमीडिएट गुड्स की वैल्यू भी बार-बार जोड़ते रहोगे तो आपके देश में उतना सामान तो बना ही नहीं, आपने जरूरत से ज्यादा सामान जोड़ दिया, इससे आपको प्रॉब्लम कौन सी अराइज हुई? डबल काउंटिंग। तो लिखता है ये रहा, accordingly intermediate goods are not included in the estimation, there would be duplication of estimation of national product. National product का मतलब समझो देश की प्रोडक्शन, प्रोडक्ट का मतलब यहां पर कहीं ना कहीं प्रोडक्शन होता है, लिख लो आपको याद रहेगा। तो आपके देश में कितना सामान बना, अगर आपने उसमें इंटरमीडिएट गुड्स की रॉ मटेरियल की वैल्यू जोड़ दी तो कौन सी प्रॉब्लम अराइज होने वाली है? Double counting. Hindi भाषा में इसे कहते हैं दोहरी गणना। आपने दो बार चीजों को काउंट कर लिया, हकीकत में उसे एक ही बार काउंट होना चाहिए था। तो आपको कौन सी कीमत लेनी चाहिए थी? आपको लेनी चाहिए थी फाइनल गुड्स। क्लियर मेरी बात? कोई डाउट? तो when carpenter buys wood worth rupees 10,000, convert it into chair 20,000, then the value of chair included in the value of goods. तो एक कारपेंटर ने दस हजार रुपए की लकड़ी खरीदी, उससे बीस हजार रुपए की चेयर बना दी। तो अल्टीमेट, अल्टीमेट क्या करना है? अल्टीमेट आपको कुछ नहीं करना है। अल्टीमेट आपको यह पता लग गया कि आपको सिर्फ फाइनल गुड्स की वैल्यू लेनी है, इंटरमीडिएट गुड्स की वैल्यू नहीं लेनी। क्लियर? इंटरमीडिएट गुड्स के ऊपर जो भी खर्चा करते हैं उसे हम कहते हैं इंटरमीडिएट कंजप्शन और इंटरमीडिएट कॉस्ट। इसको आप इंपॉर्टेंट लिख सकते हो, कई बार ये आपको एक फॉर्मूले में भी काम आने वाला है, यानी कि जब आप national income पढ़ोगे तो एक फॉर्मूले में भी काम आएगा। तो इंटरमीडिएट कंजप्शन या इंटरमीडिएट कॉस्ट भी कहते हैं। क्लियर यहां तक? कोई डाउट? इसके बाद आपके पास आ जाता है सेम गुड्स में भी फाइनल और इंटरमीडिएट। एक ही गुड्स फाइनल भी हो सकता है और इंटरमीडिएट भी। अभी अभी मैंने आपको वो मिल्क वाला एग्जांपल दिया था, भाई मैंने पी लिया तो फाइनल है, और अगर वो चाय वाले ने यूज कर लिया तो वो क्या है?
वो है आपका इंटरमीडिएट गुड्स। क्लियर मेरी बात? तो लिखता है it is not possible to name one set of goods as final और another set of goods as intermediate. भाई मैं नहीं कह सकता कि ये गुड्स तो फाइनल ही रहेंगे या ये गुड्स तो इंटरमीडिएट ही रहेंगे, ये तो आपको देखना ही पड़ेगा कि आखिरी में उस गुड्स का क्या हुआ। What matter is the end use of the goods, आखिरी में उसका क्या हुआ, यही एक तरीका है फाइनल और इंटरमीडिएट गुड्स को स्टडी करने का। End use of goods is the principal basis of classifying goods as intermediate goods or final goods. तो एंड यूज मेथड ही एक तरीका है जिससे आप ये पता कर सकते हो कि वो गुड्स इंटरमीडिएट है या वो गुड्स फाइनल है, और कोई तरीका नहीं है। क्लियर मेरी बात? If the producer, Uh, if it is used by producer as raw material, it is as intermediate goods. If it is purchased and resold by the producer, it is to be treated as intermediate goods. But it is used by the producer as fixed asset, तब वो आपका बन जाएगा फाइनल गुड्स। ऐसे ही हाउसहोल्ड उसे खरीद रहा है जब तो हम उसे कहेंगे ही फाइनल गुड्स। क्लियर मेरी बात? अब आपके पास वही डिफरेंस आ जाता है, देखो जो मैंने लिखा था, intermediate goods are those goods जिसे हम रॉ मटेरियल की तरह यूज करते हैं और जिसे हम रीसोल्ड करने के लिए आगे बेचने के लिए खरीदते हैं। फाइनल गुड्स जो है वो परचेज होता है सीधा मार्केट में फॉर फाइनल कंजप्शन और purchased by producer for investment as fixed assets. साथ में लिख लेना ताकि आपको याद रहे। Production boundary, intermediate goods production boundary के अंदर होते हैं, इनके ऊपर वैल्यू ऐड होना बाकी होती है और national income में ये इंक्लूड नहीं होते। और अगर हम फाइनल गुड्स की बात करें तो ये प्रोडक्शन लाइन को क्रॉस कर चुके हैं, ये रेडी फॉर सेल है, बिकने के लिए तैयार हैं, वैल्यू ऐड नहीं होनी इसके अंदर कोई भी, और ये national income में इंक्लूड होते हैं। क्लियर मेरी बात यहां तक या कोई डाउट? ओके, इसके बाद अगर हम बात करें how would you find whether a particular expenditure is an intermediate और इंटरमीडिएट गुड्स और फाइनल गुड्स, तो अभी अभी हमने क्या कहा, एंड यूज वाला देख लेंगे। भाई सिंपल लॉजिक है, expenditure on final goods must leads to final consumption expenditure या investment expenditure. The expenditure which does not leads to C and I is treated as intermediate goods. भाई जो चीज मैं फाइनल कंजप्शन एक्सपेंडिचर नहीं कह सकता, जिसे मैं इन्वेस्टमेंट एक्सपेंडिचर नहीं कह सकता, वो क्या बचा? वो इंटरमीडिएट ही तो बचा। तो expenditure on intermediate goods leads to intermediate consumption और इंटरमीडिएट कॉस्ट। आप इसको अपनी भाषा में भी लिख सकते हो, जो चीज आखिरी में जाकर यूज हो चुकी है, जिसे हमने खा पी कर कंज्यूम करके खत्म कर दिया, या हमने फिक्स्ड एसेट की तरह बिजनेस में यूज कर लिया, वो तो आपका बन गया फाइनल गुड्स, और जिसे हमने रॉ मटेरियल की तरह यूज कर लिया वो आपका बन गया intermediate goods. Purchase of car always means purchase of final goods, do you agree? नहीं, क्या कार की परचेज को हम हमेशा फाइनल गुड्स मानेंगे? नहीं, it depends upon the end use. If it is purchased by household, definitely it is a final goods, it is like a consumer durable. लेकिन अगर ये टैक्सी ऑपरेटर ने खरीदी, then it is again a final goods as is it to be used by producer. How if ever it is retail dealer, अगर मैंने कहा ना कि कार शोरूम के मालिक ने वो कार खरीदी है आगे बेचने के लिए, then it is called intermediate goods. Clear मेरी बात? अब कोई डाउट? ओके, ये आप सारा का सारा पढ़ सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत हो तो आप मुझे बता दीजिएगा, मैं आपको कमेंट सेक्शन में बता दूंगा। इसके बाद आपके पास आ जाते हैं कंज्यूमर गुड्स कौन से होते हैं, कंजप्शन गुड्स कौन से होते हैं। नाम से पता लग गया, जो मुझे डायरेक्ट सेटिस्फैक्शन देते हैं, जिसे मैं अपनी डायरेक्ट सेटिस्फैक्शन के लिए यूज़ करने वाला हूं, वो सारी चीज़ें आपकी बन जाती हैं consumer goods. Consumer goods are those goods which are directly use for the satisfaction of human wants. Ice cream, milk used by household, these goods are consumed by household when purchased. तो आपके पास कंज्यूमर गुड्स चार तरीके के हैं। आपके पास कंज्यूमर गुड्स चार तरीके के हैं। सबसे पहले आपके पास आ जाता है ड्यूरेबल कंज्यूमर गुड्स, दूसरा आ जाता है सेमी ड्यूरेबल, तीसरा आ जाता है नॉन ड्यूरेबल और फोर्थ आपके पास आ जाता है सर्विसेज। ड्यूरेबल गुड्स नाम से पता लग रहा है चार पाँच साल दस साल तक चलता रहेगा। कार खरीद ली, एसी खरीद लिया। Durable consumption goods are those goods which are used for several years and relatively high value, और इनकी कीमत हमेशा ज़्यादा ही पाएगी। These goods are repeatedly used before being discarded as useless. आप इसको लगातार यूज़ करते हो, बार-बार यूज़ करते हो, डेली यूज़ करते हो, और ये जब तक खराब नहीं हो जाती तब तक ही आप इसे यूज़ करते हो। TV, radio, car, scooter, washing machine are the some examples of durable goods. Semi durable, देखो नाम से ही पता लग रहा है सेमी ड्यूरेबल, ड्यूरेबल तो है लेकिन उतना ड्यूरेबल नहीं है जितना आपके पहले वाले गुड्स थे। तो semi durable goods are those which are used for a period of one year और स्लाइटली मोर। स्लाइटली मोर का मतलब एक डेढ़ साल तक हम इसे यूज कर सकते हैं, इससे ज़्यादा इसे हम यूज नहीं कर पाएंगे। तो क्लोथ्स हो गया, फर्नीचर हो गया, क्रॉकरी हो गया, उसके बाद इलेक्ट्रॉनिक गुड्स हो गया, are the example of semi durable. Non durable goods daily use की आइटम्स, डेली यूज की आइटम्स का मतलब भाई मक्खन, घी, पनीर, इस तरीके की चीज़ें। तो लिखता है नॉन ड्यूरेबल और single use goods are those which are used in single act of consumption. Bread that you can eat used in single act of consumption, same bread can not used again and again. आज आपने ब्रेड का पैकेट खरीद लिया, आप उसे एक दो साल तक रख नहीं सकते, वो खराब हो जाएगा। ऐसी मिल्क इसका सबसे बेस्ट एग्जाम्पल है। Ink, domestic LPG, milk, petrol are some example of non durable goods और single use consumption goods. Clear?
सर्विसेज इनटेंजिबल होती है जिसे आप टच नहीं कर सकते। तो लिखता है services those non material goods which directly satisfy the human wants. A few example of services are doctor, lawyers, domestic servant. तो बेसिकली मैं टीचर हूं, मैं भी आपको कहीं ना कहीं सर्विसेज ही प्रोवाइड कर रहा हूं। तो बेसिकली सर्विसेज जिसे आप टच नहीं कर सकते लेकिन आप उसे डायरेक्टली कंज्यूम कर सकते हो, आपकी ज़रूरत को डायरेक्टली सेटिस्फाई करता है, that is called services. Clear मेरी बात? यहां तक आप क्या है, कंज्यूमर गुड्स। कैपिटल गुड्स देखो नाम से ही पता लग रहा है अभी अभी कैपिटल, कैपिटल वर्ड हम यूज करते हैं कहीं ना कहीं पूंजी के लिए, बिजनेस के लिए, तो कहीं ना कहीं यहां पर प्रोड्यूसर वाला कंसेप्ट तो होगा ही होगा। तो लिखता है capital goods are those which are used as fixed asset of the producer. Capital goods are the fixed assets for the producer. तो लिखता है plant machinery used as fixed assets, capital goods are repeatedly used in the production process for several years and high value. तो जो भी मशीनें एक प्रोड्यूसर खरीदता है उसे हम कैपिटल गुड्स कहते हैं, क्योंकि वो फर्दर प्रोडक्शन प्रोसेस में यूज होती है, प्रोड्यूसर उसे बार-बार लगातार यूज करता रहता है, तब जाकर आपकी प्रोडक्शन बढ़ती है। Even nut and bolts are used for several years, but these are not capital goods because they are of low value. भाई आपने नट बोल्ट्स खरीद लिए, उसकी वैल्यू कम है, तो हम इसे कैपिटल गुड्स नहीं कहते। बेसिकली मैं इसको और भी अच्छे से समझ सकता हूँ, नट बोल्ट्स फर्दर प्रोडक्शन में काम नहीं आ रहे, मशीनें काम आती है, तो इसीलिए हम उसे कैपिटल गुड्स कहते हैं। Clear? Only those fixed assets are taken as capital goods which are used in the process of production for several years which are of high value. और कहीं ना कहीं कैपिटल गुड्स होंगे, मशीनें होंगी तो डेप्रिसिएशन होगा। डेप्रिसिएशन क्यों होगा? क्योंकि या तो नई मशीनें मार्केट में आ जाएंगी और या फिर आपकी वाली मशीन को चोट फोट लगेगी, टूटेगी, स्क्रैच आएगी, डैमेजेस होंगे। तो लिखता है it refers to the loss of value of fixed assets owing to their wear and tear. तो जब भी मैं उस मशीन को यूज करूंगा तो उसकी वैल्यू घटेगी, क्योंकि उसके अंदर टूट फूट होगी, डैमेजेस होंगे, वियर एंड टीयर होगा, ये सारी चीजें। तो these goods are used by producer either by replacement of capital stock और एडिशन टू कैपिटल स्टॉक। तो these goods are used by producer either for, या तो मैं रिप्लेसमेंट के लिए यूज करता हूं कि भाई मैं नई मशीनें खरीद लाया, या फिर मैं अपनी प्रोडक्शन कैपेसिटी को बढ़ाने के लिए यूज करता हूं ताकि मेरी, अ, प्रोडक्शन कैपेसिटी और ज़्यादा बढ़ सके। सीधी भाषा में मेरे पास एक मशीन थी और मैंने अब दूसरी मशीन खरीदी है, या तो वो पिछले वाली मशीन पुरानी हो गई है तो रिप्लेस कर रहा हूं, या फिर मैं अपनी प्रोडक्शन कैपेसिटी को बढ़ाना चाह रहा हूं इसीलिए मैं उसको यूज कर रहा हूं। क्लियर मेरी बात? ये बहुत इंपॉर्टेंट है, मैं इस क्वेश्चन को बहुत इंपॉर्टेंट मानता हूं। All machines are not capital goods. क्या सारी मशीनें कैपिटल गुड्स होती है? नहीं भाई, जूसर मिक्सर मशीन है, लेकिन अगर मैंने उसे घर में यूज कर लिया तो वो कंज्यूमर गुड्स बन जाएगा।
और मैंने अगर उसे फैक्ट्री में यूज कर लिया तो capital goods. It must be borne in mind that all machines are not capital goods. A sewing machine in a tailoring shop is a fixed asset, तो ये कैपिटल गुड्स है, बट वही सेम मशीन अगर कंज्यूमर अपने घर में लेकर चला जाता है तो वो कैपिटल गुड्स नहीं है। इसकी एक्सप्लेनेशन भी ऐसे ही है और आपको इसको एग्जाम्पल के साथ ही सॉल्व करना है। क्लियर? इसका दूसरा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, all capital goods are producer goods. क्या सारे के सारे कैपिटल गुड्स, कैपिटल गुड्स का मतलब सारी की सारी मशीनें जो है वो प्रोड्यूसर गुड्स ही हैं क्या? क्या सारी की सारी मशीनें प्रोडक्शन प्रोसेस में काम आती है? Producer goods are those goods which are used in the production of other goods. These goods includes goods as raw material and, uh, by the producer and like to make furniture and goods used as assets by the producer. तो प्रोड्यूसर गुड्स वो होते हैं जो फर्दर प्रोडक्शन में काम आते हैं। क्लियर? प्रोड्यूसर जिस गुड्स को यूज कर कर आगे सामान बनाता है, तो बेसिकली प्रोड्यूसर दो चीजें यूज करता है, सीधी भाषा में फिक्स्ड एसेट्स और करंट एसेट। यानी वो रॉ मटेरियल भी यूज करता है, वो करंट एसेट, और वो मशीनें भी यूज करता है, तो फिक्स्ड एसेट। तो बेसिकली प्रोड्यूसर गुड्स दो टाइप के हो गए। दो टाइप कौन कौन से हुई? फिक्स्ड एसेट और करंट एसेट। क्लियर मेरी बात? लेकिन कैपिटल गुड्स सिर्फ आपके कौन से होंगे? Fixed assets. Unlike fixed asset of the producer, goods as raw material are not durable goods. These are single-use producer goods. These cannot be repeatedly used in the process of production. The same would not be repeatedly used for make the furniture. तो जो सेम वुड है, जो सेम लकड़ी है, वो बार-बार यूज नहीं आएगी किस चीज के अंदर? फर्नीचर को बनाने के लिए। तो fixed assets on the other hand are repeatedly use in the process of production, ये ड्यूरेबल गुड्स होते हैं। तो therefore all capital goods are producer goods, लेकिन सारे के सारे प्रोड्यूसर गुड्स कैपिटल गुड्स नहीं हो सकते। लॉजिक समझ में आया? प्रोड्यूसर गुड्स, प्रोड्यूसर को दोनों ही चीजें चाहिए प्रोडक्शन करने के लिए। प्रोडक्शन करने के लिए दोनों कौन कौन सी? फिक्स्ड एसेट्स भी और करंट एसेट भी। फिक्स्ड एसेट में मशीनें चाहिए और करंट एसेट में रॉ मटेरियल चाहिए। तो प्रोड्यूसर गुड्स में दोनों चीजें, लेकिन कैपिटल गुड्स में सिर्फ वही चीजें आएंगी जो रिपीटेडली यूज होंगी, जो हाई वैल्यू होंगी, जो बार-बार काम आएंगी। तो जो मशीनरी है वो कैपिटल गुड्स है। तो सारे के सारे प्रोड्यूसर गुड्स कैपिटल गुड्स नहीं है, लेकिन सारे कैपिटल गुड्स प्रोड्यूसर की हेल्प करेंगे, तो इसीलिए ये स्टेटमेंट बिल्कुल ठीक है। क्लियर मेरी बात? कोई डाउट? आप तो अब यहां पर देखो कंजप्शन गुड्स और कैपिटल गुड्स के बीच में डिफरेंस दे रहा है। कंज्यूमर गुड्स जो कंज्यूमर अपने डायरेक्ट सेटिस्फेक्शन के लिए यूज करता है, कैपिटल गुड्स जो बेसिकली फर्दर प्रोडक्शन के लिए काम आ रहे हैं। तो सेटिस्फेक्शन की बात करें तो यहां तो डायरेक्ट सेटिस्फेक्शन मिलेगी, यहां आपको डायरेक्ट सेटिस्फेक्शन नहीं मिलेगी।
प्रोड्यूसर पहले सपोज करो ब्रेड बनाने के लिए मशीन खरीदेगा, मशीन से ब्रेड बनाएगा और तब जाकर वो आपका ब्रेड आपकी ज़रूरत को पूरा करेगा। तो पूरा तो करेगा लेकिन डायरेक्टली आपको सेटिस्फाई नहीं कर रहा। Life time of use, more consumption goods है limited life time, consumer goods या कंजप्शन गुड्स का लाइफ टाइम लिमिटेड होता है, कैपिटल गुड्स का थोड़ा सा लंबा लाइफ स्पैन आप मान सकते हो। नेचर ऑफ डिमांड की बात करें तो ये आपकी डायरेक्ट डिमांड को सेटिस्फाई करता है। तो लिखता है the goods are consumed by the household when purchase, these are treated at direct demand. तो बेसिकली हम इसे डायरेक्ट डिमांड कहते हैं। मुझे ब्रेड चाहिए, मार्केट से गया, परचेज कर कर लिया आया, तो इसने मेरी भूख वाली समस्या को सोल्व कर दिया। These are not consumed by household, ये कंज्यूम हाउस होल्ड तो कंज्यूम करते नहीं है। Instead these are used by producer for further production. तो these are treated as derived demand. Derived demand का मतलब है एक बंदे की डिमांड की वजह से प्रोड्यूसर ने इस चीज को डिमांड किया। सपोज मार्केट में ब्रेड की डिमांड ही नहीं होती तो प्रोड्यूसर क्या ब्रेड बनाता? तो मार्केट में ब्रेड की डिमांड है इसीलिए प्रोड्यूसर ने फैक्ट्री लगाई है, इसीलिए प्रोड्यूसर की ड्राइव्ड डिमांड है। तो उसने कैपिटल गुड्स की डिमांड क्यों करी है? क्योंकि उसे कंज्यूमर ने कहा मुझे ब्रेड बनाकर दो, तो कंज्यूमर की वजह से कैपिटल गुड्स की डिमांड है, इसलिए हम उसे ड्राइव्ड डिमांड कहते हैं। और जब भी हम कंज्यूमर गुड्स के ऊपर पैसा खर्च करते हैं तो कंजप्शन गुड्स या कंजम, सॉरी कंज्यूमर एक्सपेंडिचर या कंजप्शन एक्सपेंडिचर कहते हैं। और जब भी हम कैपिटल गुड्स पर खर्चा करते हैं तो हम उसे इन्वेस्टमेंट एक्सपेंडिचर कहते हैं। तो अगर आपके देश में बहुत ज़्यादा कंज्यूमर गुड्स बन रहे होंगे तो वेलफेयर ज़्यादा होगा, लोगों की ज़रूरतें पूरी होंगी, यानी कि लोग कभी भूखे नहीं मरेंगे, जो भी चीज़ वो मांग रहे हैं उनको मांगते ही मिल जाती है, ये सारी चीज़ें। लेकिन higher the production of capital goods, अगर आपके देश में मशीनें ज़्यादा बन रही है, मशीनें ज़्यादा बन रही है तो आपकी प्रोडक्शन कैपेसिटी बढ़ेगी, प्रोडक्शन कैपेसिटी बढ़ेगी तो फर्दर में आपकी जीडीपी जो है वो तेज़ी से ग्रो करेगी। तो अगर कंज्यूमर गुड्स हैं तो वेलफेयर ज़्यादा, और अगर कैपिटल गुड्स हैं, मशीनें ज़्यादा हैं तो जीडीपी और वेल्फ, जीडीपी और ग्रोथ ज़्यादा। Both consumption goods and capital goods have one common characteristics. These are final goods, therefore included in the estimation of national income. दोनों के दोनों फाइनल गुड्स हैं और फाइनल गुड्स होने के कारण दोनों के दोनों ही national income का हिस्सा बनते। क्लियर मेरी बात? अब ये हमने ऊपर डिटेल में पढ़ ही लिया था क्वेश्चन, मैं इसको फिर से इंपॉर्टेंट लिख रहा हूं, आप लोग भी इसको हाईलाइट कर लेना। क्लियर है यहां तक? इसके बाद आपके पास आ जाता है concept and components of consumption expenditure. Consumption expenditure का मतलब वो खर्चा जो एक कंज्यूमर करता है। अब वो किसी भी गुड्स पर खर्चा करे, that is called consumption expenditure. Consumer कोई भी हो सकता है भाई, एक आम आदमी जो सामान खरीद रहा है वो भी कंज्यूमर है। सरकार अपने लिए, अपने प्राइवेट जरूरतों के लिए जो सामान खरीद रही है वो भी तो कहीं ना कहीं कंज्यूमर होगा। तो देखो क्या लिखता है, in macroeconomics consumption expenditure refers to the aggregate consumption expenditure in the economy. तो consumer of the economy are broadly classified as household, एक आम आदमी कंज्यूमर हो सकता है, household by consumer and consumer goods for the satisfaction of their wants. तो एक आम आदमी जो वो गुड्स खरीद रहा है वो अपनी डायरेक्ट सेटिस्फैक्शन के लिए खरीद रहा है, तो बेसिकली उसका लॉजिक भी यही है कि वो सामान खरीदेगा, वो कंज्यूम करेगा और अपनी जो ज़रूरतें हैं उसको पूरा करेगा। ऐसे ही गवर्नमेंट भी सामान खरीदती है। The government buy consumer goods for the distribution among defence force, mid day meals in the government school and such other purpose. तो गवर्नमेंट भी कहीं ना कहीं कंज्यूमर का काम करती है जब वो मार्केट से सामान खरीदती है और आम आदमी को वो डिस्ट्रीब्यूट करती है। वो मिड डे मील्स में लोगों को खाना खिला रही है, डिफेंस के लिए जो सामान वो दे रही है, इवन जैसे आर्मी है, आर्मी में जो वो फूड या राशन पहुंचा रही है, तो गवर्नमेंट भी कहीं ना कहीं कंज्यूमर का काम कर रही है। ऐसी not for profit private institutions, NGO हो गए आपके, समाज सेवी संस्थाएं होंगी, तो ये लोग भी क्या करते हैं, सामान खरीदते हैं और मार्केट से गरीब लोगों के बीच में उन्हें बांट देते हैं। तो ये सारी चीज़ें भी आपकी कंज्यूमर की श्रेणी में आती है। Like NGO, temples, mosques, gurdwara and others not for profit organisations, institution buy goods for charity. If we added up the expenditure on purchase of consumer goods by the household, government and not for private institution, we get the total expenditure in the economy. तो जितना टोटल कंजप्शन एक्सपेंडिचर हुआ, लोगों ने अपने प्राइवेट जरूरतों को पूरा करने के लिए कितना पैसा खर्च किया, that is called consumption expenditure. तो आप इसे एग्रीगेट कंजप्शन एक्सपेंडिचर भी कह सकते हैं और टोटल कंजप्शन एक्सपेंडिचर भी कह सकते हैं। हो गया, ओके। इसके बाद हम पढ़ते हैं, देखो फॉर्मूला भी बना दिया हमने इसी चीज से। Aggregate consumption expenditure is equals to consumption expenditure by household, घरेलू लोगों ने कितना खर्चा किया, consumption expenditure by the government, सरकार ने कितना खर्चा किया, consumption expenditure by non profit private institution like NGO वगैरह ने कितना खर्चा किया, उन सबको ऐड कर देंगे तो टोटल कंजप्शन एक्सपेंडिचर या फिर एग्रीगेट कंजप्शन एक्सपेंडिचर आपके पास आ जाएगा। उसके बाद आ जाता है आपके पास मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक, मैं इस चैप्टर से मानता हूं सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक मैं इस चीज को समझता हूं, दैट इज कॉल्ड इन्वेस्टमेंट। अब इन्वेस्टमेंट माइंड में आ रहा होगा, इन्वेस्टमेंट कौन करता है? भाई इन्वेस्टमेंट एक ही बंदा करता है इकोनॉमी में, दैट इज कॉल्ड प्रोड्यूसर। ये प्रोड्यूसर ही वो बंदा होता है जो कहीं ना कहीं पैसे इन्वेस्ट करता है। क्यों पैसे इन्वेस्ट कर रहा है किसी बिजनेस के अंदर? ताकि वो पैसे बना सके। डन। आज जैसे आप अकाउंट्स के अंदर करते हो स्टार्टेड बिजनेस विद कैश, वो कहीं ना कहीं हम पैसे बिजनेस में इन्वेस्ट कर रहे होते हैं। सेम आपने वो पैसे बिजनेस में, आज आपने किसी बिजनेस में 5 लाख रुपए लगा दिए, भाई क्यों लगाए? क्या 5 लाख 10 साल बाद भी 5 लाख ही रहे इसीलिए लगाए क्या? नहीं, आप उससे और पैसे बना सको इसलिए लगाए। तो इसीलिए मैं इन्वेस्टमेंट को एक नाम और दूंगा, that is called capital formation. क्या नाम देने वाला हूं मैं? Capital formation. इसे हिंदी भाषा में कहूं तो यह है पूंजी निर्माण। पूंजी निर्माण का मतलब भाई बिजनेस में मैंने पूंजी लगाई है इसलिए ताकि मैं और पूंजी का निर्माण कर सकूं। तो देखो यहां पर कहीं ना कहीं लिखा पाएगा, ये रहा कैपिटल फॉर्मेशन। हो गया क्लियर? तो इसीलिए इस टॉपिक को बहुत ही इंपॉर्टेंट तरीके से समझना। एग्जाम में 100% कहीं ना कहीं ये टॉपिक देखने को मिलता है, चाहे वो एमसीक्यू में मिले चाहे डायरेक्ट क्वेश्चन में मिले, मिलता जरूर है इन्वेस्टमेंट का टॉपिक। तो what is investment? Investment refers to increase in stock of capital. Investment का मतलब है आपने बिजनेस में पूंजी जो बढ़ाई, 5 लाख लगे हुए थे, आपने 2 लाख रुपए और इन्वेस्ट कर दिए, change in stock of capital, that is called investment. तो 10 इन्वेस्टमेंट को मैं लिख सकता हूं डेल्टा के। डेल्टा के का मतलब है change in capital, change in capital. Delta का मतलब चेंज होता है, के का मतलब कैपिटल होता है, तो डेल्टा के का मतलब हो गया चेंज इन कैपिटल। तो देखो लिख रहा है आई मतलब investment, that is equals to K है आपका कैपिटल स्टॉक और डेल्टा के का मतलब change in capital stock during the year. एक साल के दौरान आपने कितना कैपिटल स्टॉक में चेंज किया वो सब आपका यहां पर इंक्लूड हो जाएगा इन्वेस्टमेंट में। तो change in stock of capital is called capital formation. तो मैं डेल्टा के को कैपिटल फॉर्मेशन कहता हूं। Accordingly investment is also defined as capital formation. Investment को भी मैं कैपिटल फॉर्मेशन लिख सकता हूं। From the view point of economy as a whole, investment refers to the total production of capital goods during the year. साल के दौरान कितने कैपिटल गुड्स बने, कितनी कैपिटल स्टॉक में चेंज आया, वो है आपका इन्वेस्टमेंट। कंपोनेंट्स ऑफ इन्वेस्टमेंट, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, कैसे है वो समझो। आज एक बिजनेस के अंदर आप पैसे इन्वेस्ट कर रहे हो तो आप कहां का इन्वेस्ट करते हो? दो ही चीजों में इन्वेस्ट करते हो ना, या तो फिक्स्ड एसेट में इन्वेस्ट करते हो या तो करंट एसेट्स में। फिक्स्ड एसेट्स का मतलब क्या? फिक्स्ड एसेट्स का मतलब आपने लंबे समय के लिए बिजनेस में पैसे लगा दिए, प्लांट, मशीनरी, ये सब चीजें खरीद ली, डन, 4-5 साल के लिए पैसे इन्वेस्ट हो गए। और करंट एसेट का मतलब क्या? जब आपने पैसे लगाए बिजनेस के अंदर एक साल से कम के लिए, रॉ मटेरियल खरीद लिया, भाई 2-3 महीने में रॉ मटेरियल जो है वो क्या हो जाएगा, फिनिश गुड्स में कन्वर्ट हो जाएगा। तो बेसिकली जब आप फिक्स्ड एसेट्स में पैसे लगाते हो तो हम उसे क्या कहेंगे, फिक्स्ड इन्वेस्टमेंट। जब आप शॉर्ट टर्म में करंट एसेट में पैसे लगाते हो, स्टॉक में, रॉ मटेरियल में पैसे लगाते हो, तब हम उसे कहने वाले हैं इन्वेंट्री इन्वेस्टमेंट। तो इन्वेस्टमेंट दो टाइप की है बिजनेस के एंगल से, या तो आप फिक्स्ड एसेट में पैसे लगाओ या तो आप शॉर्ट टर्म में करंट एसेट में पैसे लगाओ। और करंट एसेट में हम यहां पर मानते हैं कि आपने इन्वेंट्री में पैसा लगाया, रॉ मटेरियल में पैसा लगाया। क्लियर मेरी बात? तो फिक्स्ड इन्वेस्टमेंट को देखो क्या लिखता है, fixed investment refers to increase in stock of assets like plant and machinery of the producer during an accounting year. तो एक अकाउंटिंग ईयर के दौरान जब भी आपको कोई दिक्कत आती है तो सॉरी, एक अकाउंटिंग ईयर के दौरान जब भी आप फिक्स्ड एसेट्स के स्टॉक में चेंज करते हो तो आपको वो कहते हैं फिक्स्ड इन्वेस्टमेंट। तो fixed investment refers to increase in stock of fixed assets like plant और मशीनरी। भाई मेरे पास दो मशीन थी, मैंने तीन मशीन और खरीद ली, टोटल पांच हो गई। ये जो चेंज इन फिक्स्ड एसेट्स है यही है आपका फिक्स्ड इन्वेस्टमेंट। तो लिखता है example, in the beginning of the year 2022 a producer has stock of 8 machines and at the end it has stock of 10 machines. तो then the stock of fixed asset increases by 2 machine during the year. तो फिक्स्ड इन्वेस्टमेंट कितनी हुई साल के दौरान? 2 मशीन। ये एग्जाम्पल एक बार माइंड में क्लियर हो गया ना तो फिर आपको कोई दिक्कत ही नहीं आएगी। इन्वेस्टमेंट दो टाइप की, कौन कौन सी? फिक्स्ड एसेट और इन्वेंट्री इन्वेस्टमेंट। फिक्स्ड एसेट्स के बारे में अगर मैं पूछूं तो आप क्या लिखने वाले हो? लंबे समय के लिए जो इन्वेस्टमेंट आपने कर दी, उसके बाद सेम आपने ऐसी इन्वेंट्री इन्वेस्टमेंट के बारे में भी समझना है। Fixed investment is also called fixed capital formation. सिर्फ इन्वेस्टमेंट वर्ड का नाम चेंज किया है, हमने कहा था इन्वेस्टमेंट को मैं कैपिटल फॉर्मेशन भी कह सकता हूं, तो भाई ने कुछ नहीं किया, फाइव फिक्स्ड कैपिटल के आगे, सॉरी फिक्स्ड इन्वेस्टमेंट के आगे फिक्स्ड कैपिटल फॉर्मेशन लगा दिया। This implies that increase in, uh, stock of capital in terms of fixed asset. तो बेसिकली आपने यहां पर कुछ नहीं किया, यहां पर आपने सिर्फ फिक्स्ड कैपिटल फॉर्मेशन की डेफिनेशन लिखी है, उसमें लिखा है कि आपने फिक्स्ड एसेट के स्टॉक को बढ़ा दिया। और capital goods which repeatedly use in the process of production for several year. ये समझने की बात है। आज आप फिक्स्ड एसेट खरीद रहे हो, आज आप एक मशीन खरीद रहे हो, तो वो मशीन क्यों खरीद रहे हो? क्योंकि वो 4-5 साल तक आपके प्रोडक्शन में हेल्प करती रहे। तो सेम बेसिकली बार बार वो चीज़ आप उसे यूज़ करते रहो, रिपीटेडली यूज़ करते रहो, यही चीज़ आप यहाँ पर इसीलिए पढ़ रहे हो। तो फिक्स्ड इन्वेस्टमेंट का मतलब देखो, stock of fixed asset at the end of the year, साल के आखिरी में आपके पास 10 मशीनें थी। Stock of fixed asset at the beginning of the year, साल के शुरुआत में आपके पास 8 मशीनें थी, तो आपने कितनी मशीन बढ़ा दी? 2 मशीन बढ़ा दी। तो इसी को हम कहते हैं फिक्स्ड इन्वेस्टमेंट या फिक्स्ड कैपिटल फॉर्मेशन। हो गया, ओके। अब आप इसको एक तरीके से और भी समझ सकते हो ताकि मैं आपको ये क्लियर कर दूं। फिक्स्ड एसेट्स के बारे में आप क्या कहोगे? भाई आपने ये वाली जो चीज़ या बिजनेस में फिक्स्ड एसेट लगाई है वो आप लॉन्ग टर्म के लिए यूज़ करने वाले हो, लंबे समय तक उसे यूज़ करोगे, उसे रिपीटेडली यूज़ करोगे। रिपीटेडली यूज़ का मतलब क्या हुआ? रिपीटेडली यूज़ का मतलब क्या हुआ कि बार बार लगातार आप उसे यूज़ करने वाले हो, नॉट फॉर रीसेल, या आप इसे आगे जाकर बेचना नहीं चाहते, नॉट फॉर रीसेल, आपने कहीं ना कहीं ये सामान जो खरीदा है आप उसे आगे बेचना नहीं चाहते। और जैसे ही आप यहाँ पर इन्वेंट्री एसेट्स या इन्वेंट्री इन्वेस्टमेंट की बातें करोगे तो क्या होगा? इन्वेंट्री इन्वेस्टमेंट जो है वो बेसिकली शॉर्ट टर्म है, जो स्टॉक रॉ मटेरियल आपने खरीदा है वो शॉर्ट टर्म है, और जैसे रॉ मटेरियल शॉर्ट टर्म है तो आप उसे रिपीटेडली यूज़ नहीं कर सकते। अगर आपने उससे एक बार फर्नीचर बना दिया, भाई मैंने रॉ मटेरियल खरीदा है, लकड़ियाँ खरीदी है, उससे एक बार मैंने फर्नीचर क्रिएट कर दिया, तो आप उसे रिपीटेडली यूज़ नहीं कर सकते। तो वो एक ही बार यूज़ होगा, नॉट रिपीटेडली यूज़ होगा। और उसके बाद ये आपने कहीं ना कहीं रीसेल करने के लिए खरीदा है, भाई आप इसको कहीं ना कहीं सामान खरीदोगे, बनाओगे, बेचोगे और उसके बाद आगे फिनिश गुड्स बनाकर बेच दोगे। तो यही चीज़ें वो यहाँ पर लिखने की कोशिश कर रहा है।
Significance of fixed investment, भाई अगर आपके पास फिक्स्ड इन्वेस्टमेंट ज़्यादा है बिजनेस में तो उसका मतलब क्या है? Fixed investment raises the production capacity of the producer. भाई आठ मशीनें थी से मैं आठ हज़ार यूनिट बना पा रहा था, मेरे पास दस मशीनें हो गई, मैं दस हज़ार यूनिट बना पा रहा हूँ। तो बेसिकली मेरी प्रोडक्शन कैपेसिटी को बढ़ाता है। प्रोडक्शन कैपेसिटी को बढ़ाने का मतलब मेरी सामान बनाने की क्षमता को बढ़ाता है। और प्रोडक्शन कैपेसिटी बढ़ेगी, fixed investment leads to higher level of output in the economy. जब मेरी प्रोडक्शन कैपेसिटी बढ़ेगी तो मैं ज़्यादा सामान बना पाऊंगा, ज़्यादा सामान बना पाऊंगा तो मेरी इकोनॉमी में मैं ज़्यादा कंट्रीब्यूट कर पाऊंगा, तो ज़्यादा जीडीपी क्रिएट कर पाऊंगा। Higher level of output leads to higher rate of growth. और जब आउटपुट ज़्यादा होगी, आउटपुट ज़्यादा होगी तो मेरे देश की तरक्की ज़्यादा होगी, तरक्की ज़्यादा होगी तो मेरी जीडीपी ग्रोथ भी ज़्यादा होगी। इसके बाद stock of finish goods is insignificant, is significant because it enable the producer to meet potential future demand for their product. और अगर आज मैं फिनिश गुड्स ज़्यादा बनाऊंगा तो, तो वो प्रोड्यूसर को हेल्प करता है आगे जाकर फ्यूचर में जो ज़्यादा डिमांड आएगी उसे इजीली मैनेज करने में। भाई आज मशीनें वगैरह ज़्यादा इन्वेस्ट कर रहा हूं तो कल डिमांड बढ़ेगी तो मैं इजीली उसे टैकल कर पाऊंगा। आज मशीनें ही नहीं होंगी मेरे पास तो मैं कहीं फ्यूचर में डिमांड, बढ़ी हुई डिमांड को टैकल नहीं कर पाऊंगा। हो गया ओके। इसके बाद आपके पास आ जाता है इन्वेंट्री इन्वेस्टमेंट। इन्वेंट्री इन्वेस्टमेंट का मतलब क्या है? At the point of time producer hold the stock of finish goods. एक प्रोड्यूसर के पास फिनिश गुड्स यानी बने बनाए गुड्स भी होते हैं। उसके बाद semi finish goods, finish goods, semi finish का मतलब अभी जिन पर थोड़ा बहुत काम हो चुका है लेकिन अभी कुछ काम होना बाकी है, अभी ये बनकर तैयार नहीं हुए। और एक प्रोड्यूसर के पास रॉ मटेरियल, कच्चा माल भी हो सकता है। तो बेसिकली इसी को ही हम कहते हैं inventory stock. Change in inventory stock during the year is called inventory investment. Same वही कहानी, अगर इन्वेंट्री में चेंज होता है, इन्वेंट्री के अंदर आपके पास जो चेंजेस आएंगे उसे हम कहेंगे इन्वेंट्री इन्वेस्टमेंट। हो गया। फॉर्मूला फिर से वही, एट द एंड इन्वेंट्री कितनी थी यानी क्लोजिंग स्टॉक या क्लोजिंग इन्वेंट्री कितनी थी माइनस ओपनिंग इन्वेंट्री कितनी थी। Inventory at the end of the year less inventory at the beginning of the year, ये आपके पास आ जाएगा change in inventory during the year या increase in inventory during the year. तो इसे हम इन्वेंट्री इन्वेस्टमेंट या इन्वेंट्री कैपिटल फॉर्मेशन भी कह सकते हैं। हो गया ओके। अब इन्वेंट्री इन्वेस्टमेंट में पैसे लगाने का फायदा क्या है? अगर मैं आपसे ये पूछूं भाई, अगर आपने रॉ मटेरियल भर भर कर गोदाम में रख लिया, अगर आपने रॉ मटेरियल को गोदाम में एकदम भर के रखा है, बहुत सारा रॉ मटेरियल आपके पास रखा हुआ है, उसका फायदा क्या? मैं आपसे दो क्वेश्चन पूछता हूं। अगर लॉकडाउन लग गया अचानक से, तो सपोज रॉ मटेरियल आएगा नहीं, ठीक है, रॉ मटेरियल आएगा नहीं, टाइम लगेगा, तो इसमें बाकी फैक्ट्रियां तो बंद हो चुकी होंगी, लेकिन जिसके पास गोदाम में रॉ मटेरियल भरकर रखा हुआ है उसकी सप्लाई को कोई रोक नहीं सकता। तो इन्वेंट्री इन्वेस्टमेंट का पहला फायदा क्या हुआ? अगर गोदाम में माल भरा हुआ है, रॉ मटेरियल भरकर रखा हुआ है, तो सबसे पहली चीज होगी अनइंटरप्टेड सप्लाई, बेरोक टोक सप्लाई। दुनिया की फैक्ट्रियां बंद होगी और अपनी फैक्ट्री धड़ल्ले से चल रही होगी, तो सबसे पहले वो यही लिखता है, देखो the stock of raw material is significant. Significant का मतलब है इंपॉर्टेंस। भाई इन्वेंट्री इन्वेस्टमेंट की फायदे क्या है? इन्वेंट्री भर भर के रखी है गोदाम में, उसके फायदे क्या है? सबसे पहला है अनइंटरप्टेड सप्लाई, बेरोक टोक सप्लाई। दुनिया की फैक्ट्रियां बंद हो जाएंगी लेकिन अपनी फैक्ट्री बंद नहीं होगी। दूसरा, गोदाम में माल भर के रखा हुआ है, एक महीने का माल भर के रखा हुआ है, अभी जैसे टमाटर से सौ रुपए की जगह वो दो सौ रुपये हो गए, तो अब आपको ऐसे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। सपोज टमाटर वाली कंपनी यानी टोमेटो केचप वाली कंपनी को टमाटर चाहिए होते हैं, उसने एक महीने का स्टॉक भरकर रख रखा है और मार्केट में टमाटर का प्राइस जो है वो दो सौ रुपये किलो हो गया, उसे कोई फर्क ही नहीं पड़ता। क्यों नहीं फर्क पड़ता उसको? इसीलिए नहीं पड़ता क्योंकि उसके पास एक महीने की सप्लाई रखी। अब जैसे ही प्राइस कम होंगे इतने वो वेट कर सकती है, एक महीने तक सप्लाई चला सकती है। तो with enough stock material producer avoids day to day price या परचेजेस फ्रॉम the market. जब आपके पास गोदाम में माल भर के रखा हुआ है तो आपको डेली मार्केट में धक्के खाने जाना नहीं पड़ता, टाइम बचता है, पैसा बचता है, प्राइस फ्लक्चुएशन का आपको फर्क नहीं पड़ता। Accordingly uncertainties of the market relating to the price and availability of raw materials are avoided. तो ये सारी चीजें आप यहां पर अवॉइड कर सकते हो, इसके अंदर आप जब चाहो उसे इस प्राइस फ्लक्चुएशन से बच सकते हो। The stock of finish goods is significant because it enable the producer to meet the potential future demand of their product. और अगर फिनिश गुड्स भी बन के रखे हुए हैं ना तो टेंशन की बात नहीं है। अचानक से, से दिवाली का सीजन आने वाला है, आपको पता है डिमांड बढ़ेगी, तो जैसी डिमांड बढ़ेगी तो मैं फिनिश गुड्स की सप्लाई फट से बढ़ा दूंगा और टेंशन खत्म। Actual inventory stock at the time may not be the desire inventory stock. ये बड़ी काम की चीज है। एक्चुअल इन्वेंट्री का मतलब क्या है भाई, मेरे गोदाम के अंदर 500 पीस रखे, मैंने सोचा था यार 200-300 पीस गोदाम में बच जाने चाहिए, 500 बचे हुए, तो इसका मतलब मैं चाहता था 200-300 बचे, यानी बाकी सारा माल बिक जाए, और एक्चुअल में बचे 500, तो यानी कि वो जो 200 पीस एक्स्ट्रा बचे हुए ना वो अनडिजायर है, मैं नहीं चाहता था कि मेरा माल बचे। ऐसे ही अगर वहां पर गोदाम में 5000 पीस बच गए, इसका मतलब आप चाहते थे स्टॉक क्लियर करना, 200-300 पीस ही बचे, सारा माल बच गया, इसका मतलब आपका सामान मार्केट में बिक नहीं रहा। तो देखो क्या लिखता है, डिजायर इन्वेंट्री स्टॉक का मतलब है refers to the planned inventory. Planned inventory का मतलब जितना मैं सोचता हूं कि 200-300 पीस मेरे गोडाउन में होने चाहिए उतने ही हैं, तब तो कोई दिक्कत नहीं है। This is maintained by the producer to meet the future demand. Undesire क्या होगा, जिसे मैं नहीं चाहता, मैं चाहता हूं 200-300 पीस होने चाहिए, लेकिन 2000 बचे हुए हैं, मैं नहीं चाहता भाई इतने पीस बचे। On the other hand refers to the unplanned inventory stock. It arise because demand for the product turn out to be lower than expected. इसका मतलब मार्केट में मेरे प्रोडक्ट की डिमांड कम है, तभी तो मेरा माल नहीं बिक रहा भाई, तभी तो गोदाम में ज्यादा माल बच रहा है। मैंने सोचा था मैं 2000 पीस बना लेता हूं, 200 बच, आ, बचा लूंगा, 1800 बेच दूंगा। मार्केट में बच गए या मेरे गोदाम में 1500 बच गए, इसका मतलब मेरे सोचने से या मेरे जैसे सोचा था बिल्कुल वैसा काम नहीं हुआ। नहीं हुआ मतलब जाने के मार्केट में डिमांड कम थी और मेरे पास प्रोडक्ट या प्रोडक्शन ज्यादा हो गई। Unplanned inventory stocks leads to losses, और ये कहीं ना कहीं आपको क्या करने वाला है, लॉस पहुंचाने वाला है। हो गया क्लियर। इसके बाद आपके पास आ जाता है ग्रोस इन्वेस्टमेंट और net investment and concept of depreciation. इसको आप बिल्कुल सिंपल समझो। आज मैंने 10 लाख रुपए की मशीन खरीदी, एक साल उसे चलाऊंगा तो उसके ऊपर टूट फूट होगी, डेप्रिसिएशन लगेगा या नहीं लगेगा। तो ये है मेरी ग्रोस वैल्यू, ये है मेरी ग्रोस वैल्यू। मैंने इसको चलाया और इसको एक साल बाद इसके ऊपर 1 लाख रुपए का डेप्रिसिएशन लग गया, तो आज मेरी नेट वैल्यू क्या आई, 9 लाख रुपए, यही आई ना। तो बेसिकली ग्रोस वैल्यू में से जब मैं डेप्रिसिएशन को घटा दूंगा, यानी 10 लाख रुपए की मशीन में से डेप्रिसिएशन को माइनस कर दूंगा, आज उस मशीन की कीमत कितनी है, 9 लाख रुपए वो आ जाएगी। यही बात हम कर रहे हैं। तो देखो क्या लिखता है, gross investment refers to the total production of capital goods during the year. साल के दौरान आपने टोटल कितने सामान या कितने गुड्स प्रोड्यूस किए, वो है आपका gross investment. It includes capital goods for the replacement of existing capital goods और capital goods used as net addition to the existing stock. तो देखो it includes, यानी कि आप यहां पर क्या-क्या चीजें इंक्लूड कर रहे हो, ग्रोस के अंदर क्या-क्या चीजें इंक्लूड है। एक तो वो देखो ग्रोस के अंदर हम बात करें, मैं इसको यहां लिख देता हूं। अभी अभी हमने क्या बात करी है, ग्रोस है आपके पास 10 लाख, मैंने इसमें से माइनस कर दिया डेप्रीशिएशन 1 लाख, तो आपके पास आ गई नेट वैल्यू 9 लाख। डन। तो अब आपने, अगर आप इसका फॉर्मूला लिखना चाहो तो आप लिख सकते हो gross, gross minus depreciation is equals to net. Gross में से अगर मैं डेप्रीशिएशन को माइनस कर दूंगा तो आपकी नेट वैल्यू आ जाएगी। अब मैं चाहूं तो इससे ग्रोस का फॉर्मूला भी क्रिएट कर सकता हूं, gross is equals to net plus depreciation. Depreciation को मैं यहां पर एक नाम और दे सकता हूं, रिप्लेसमेंट, रिप्लेसमेंट कॉस्ट।
तो ग्रोस की डेफिनेशन जब लिखूंगा तो ग्रोस के अंदर दो चीजें इंक्लूड होगी, एक तो नेट वैल्यू इंक्लूड होगी, यानी मेरी 9 लाख रुपए की मशीन बची हुई है प्लस वो भी इंक्लूड होगी, और डेप्रिसिएशन, यानी कि आज मैं डेप्रिसिएशन क्यों बना रहा हूं, आप इसको ऐसे समझो, जब आप अकाउंट्स में डेप्रिसिएशन बनाते हो तो डेप्रिसिएशन नॉन कैश एक्सपेंस होता है। नॉन कैश का मतलब आज मेरी एक्टिवा है 1 लाख रुपए की, ठीक है, मैंने एक्टिवा खरीदी, अब मैं कहता हूं हर साल मेरी एक्टिवा की कीमत बीस हज़ार रुपये कम हो जाती है। बिजनेस के अंदर मैं ये डेप्रिसिएशन दिखा देता हूं, क्या ये बीस हज़ार मैं किसी को दे रहा हूं? नहीं, ये डेप्रिसिएशन मैं कहीं ना कहीं जाकर जो है वो प्रोविजन में इकट्ठा करता हूं, गुल्लक में ये पैसे इकट्ठे कर लेता हूं। क्यों कर लेता हूं? ताकि जब मुझे ये रिप्लेस करनी हो एसेट, तब वो पैसे एकदम से मेरे पास आए, मैं उसे रिप्लेस कर पाऊं। सेम इसलिए उसने यहां पर लिखा it includes, gross दोनों चीजों को इंक्लूड कर रहा है, capital goods used for the replacement of existing capital goods, यानी कि जो आपने नई मशीनें खरीदी है जो पुरानी को रिप्लेस कर रही हैं वो भी, capital goods use as net addition to the capital stock. और अगर आपने कोई नई मशीन खरीदी है जो आपकी एडिशनल प्रोडक्शन कैपेसिटी को बढ़ा रही है तो वो भी कहीं ना कहीं यहां पर इंक्लूड हो जाएगी। तो capital goods used for replacement of existing capital goods is called depreciation. देखो रिप्लेसमेंट वाला है ना, रिप्लेसमेंट मतलब क्या कि आज आप नए कैपिटल गुड्स है, नई चीजें खरीद रहे हो, पुराने को रिप्लेस कर रहे हो, तो वो तो आ गया रिप्लेसमेंट कॉस्ट में, उसी को हम डेप्रिसिएशन भी कह सकते हैं। Capital goods use as net addition और capital stock is called net investment. तो जो नेट एडिशन हो रहा है, जो नई चीजें बढ़ रही हैं वो है आपका नेट, और जो रिप्लेसमेंट है वो है आपका डेप्रिसिएशन। तो हमने यहाँ पर यही बात करी कि ग्रोस के अंदर दोनों कंटेंट इंक्लूड है, नेट एडिशन भी इंक्लूड है और रिप्लेसमेंट कॉस्ट भी इंक्लूड है। क्लियर मेरी बात? तो यही चीजें आपको यहाँ पर इसमें समझनी है। डन। अब सिग्निफिकेंस ऑफ नेट इन्वेस्टमेंट, अगर आपके पास बिजनेस में ज्यादा मशीनें होंगी तो उसका क्या फायदा है? वही ऊपर जो हमने फिक्स्ड एसेट्स में पढ़ा था, फिक्स्ड इन्वेस्टमेंट में पढ़ा था, फिर वही फायदे हैं। It raises the stock of capital in the economy. Capital बढ़ेगी, इन्वेस्टमेंट बढ़ेगी, तो इसका मतलब प्रोडक्शन कैपेसिटी बढ़ेगी, एम्प्लॉयमेंट बढ़ेगी। Net investment is a net rise in the production capacity. Production capacity बढ़ने से आउटपुट बढ़ेगी और आउटपुट बढ़ने से जीडीपी ग्रोथ भी बढ़ेगा। तो ये बिल्कुल सिंपल है, वही चीज आपने वहां पर एक्सप्लेन करी थी। डन। अब यहां पर ग्रॉस इन्वेस्टमेंट और नेट इन्वेस्टमेंट का डेप्रिसिएशन, सॉरी, जो आपका ग्रॉस और किसका डिफरेंस आ जाएगा। ग्रॉस के अंदर फिर से वही चीजें लिखेंगे कि भाई एक तो नेट इन्वेस्टमेंट इंक्लूड है और रिप्लेसमेंट कॉस्ट इंक्लूड है, लेकिन नेट में क्या लिखेगा, सिर्फ इन्वेस्टमेंट की वैल्यू इंक्लूड है, रिप्लेसमेंट कॉस्ट इसके अंदर इंक्लूड नहीं है। तो देखो, it includes expenditure by the producer on purchase of new asset, नई एसेट के ऊपर जो परचेज कर रहे हैं वो इंक्लूड है, plus replacement of existing asset ये भी इंक्लूड है, यानी डेप्रिसिएशन भी इंक्लूड है। यहां देखो क्या लिखेगा, it includes expenditure by the producer on the purchase of new assets only. जब भी मैं इसका फॉर्मूला देखता हूं नेट का, तो नेट में सिर्फ अपनी वैल्यू इंक्लूड है, डेप्रिसिएशन या रिप्लेसमेंट कॉस्ट को ये इंक्लूड नहीं करता। यही बात हमने यहां लिखी। More specifically, it does not include expenditure by the producer on the replacement of existing assets. Replacement investment किस में इंक्लूड होगी? इसमें इंक्लूड होगी और इसमें इंक्लूड नहीं होगी। एडिशन किसमें शो होगा? It does not show net addition, ये नेट एडिशन को शो नहीं करेगा। ये दिखाएगा कि साल के दौरान आपने कितनी एसेट्स को ऐड किया, कितनी एसेट्स को बढ़ाया। Economic impact, increase in gross investment need not lead to increase in the production capacity. Gross investment बढ़ने का मतलब ये नहीं है कि आपकी प्रोडक्शन कैपेसिटी बढ़ रही है। Therefore it does not necessarily cause increase in GDP. तो जरूरी नहीं है कि आपकी ग्रोस इन्वेस्टमेंट बढ़ रही है तो जीडीपी बढ़े, लेकिन नेट इन्वेस्टमेंट बढ़ रही है तो इसका मतलब आपकी जीडीपी जरूर बढ़ेगी, क्योंकि आपके पास अब ज़्यादा प्रोडक्शन कैपेसिटी है, बेटर प्रोडक्शन कैपेसिटी है, पुराने वाले से आपने ज़्यादा मैन्युफैक्चरिंग की है, आपके पास ज़्यादा मशीनें हैं, you has the better resources to produce the things. Clear? कोई डाउट? तो देखो क्या लिखता है question, how does higher rate of net capital formation leads to higher level of productivity of the efficiency of the labor? तो high rate of capital formation implies greater availability of capital as per unit of labor. अब आपके पास भाई ज़्यादा मशीनें होंगी तो ज़्यादा प्रोडक्शन कैपेसिटी होगी, ज़्यादा लेबर आपको चाहिए होगी। Added machines efficiency of labour definitely increase. जितनी ज़्यादा मशीनें होगी काम करने की क्षमता उतनी ज़्यादा बढ़ेगी और लेबर जो है उतने तेज़ी से या उतने बेहतर तरीके से काम कर पाएगी। This precisely is the reason why labor in the developed country is more efficient than less developed countries like India. तो अगर आप हर काम मशीनों से कर रहे हो तो आपकी काम करने की क्षमता बढ़ेगी। भाई सिंपल लॉजिक है, मैं घर बनवाता हूं, घर बनवा रहा हूं और मैं मजदूर लगाकर, अ, अ, से ईंटों को एक मंजिल से दूसरी मंजिल तीसरी मंजिल लेकर जा रहा हूं, टाइम लगेगा, लेकिन यहां पर ही मैं एक मशीन लगा देता हूं जो सीधा एक मंजिल से उठाती है और तीसरी मंजिल पर पहुंचाती है, तो ऑटोमेटिकली लेबर को बाकी काम करने को मिल जाएगा और उसे बाकी मेहनत से बच जाएगा। तो कहीं ना कहीं ये एफिशिएंसी को इंक्रीज करेगी। तो मशीनें जितनी ज्यादा यूज करेंगे उतनी ही आपकी एफिशिएंसी इंप्रूव हो जाएगी। क्लियर है यहां तक बच्चों? इसके बाद आपके पास आ जाता है डेप्रिसिएशन। डेप्रिसिएशन का मतलब क्या है? डेप्रिसिएशन का मतलब है आपकी एसेट की वैल्यू का कम होना। अब एसेट की वैल्यू कम होगी कब? जब आप उसे यूज करेंगे। क्या सिर्फ यूज करने से ही कम होती है? नहीं। अगर आप सपोज कोई एसेट खरीद कर लिया है, से मैं एक एक्टिवा खरीद कर ले आया और मैं एक्टिवा को लाकर अपने गोडाउन में रख देता हूं और उसको से पैक करके रख देता हूं, यूज ही नहीं करता एक साल तक, क्या उसकी कीमत कम नहीं होगी? कम होगी। क्यों? क्योंकि मार्केट में नई टेक्नोलॉजी, नई चीज आ चुकी होंगी। तो चाहे मैं एक्टिवा को यूज करूं, चाहे मैं एक्टिवा को यूज ना करूं, लेकिन उसकी एसेट की वैल्यू जो है वो कम होनी ही होनी है। ये रूल ऑफ नेचर है। और कहीं ना कहीं जब आपने कोई चीज खरीदी है तो खरीदने से पहले भी आपको पता था कि उसकी वैल्यू कम होगी।
ठीक है, तो इसीलिए हम डेप्रिसिएशन को एक नाम और दे देते हैं, that is expected obsolescence. Expected obsolescence का मतलब क्या है? जब आप एसेट खरीदने गए थे, जब आप एक लाख रुपए की एक्टिवा खरीदने गए थे, तब भी आपको पता था कि कहीं ना कहीं आज आप जो ये एक्टिवा ले रहे हो ना, तो अगले साल इसकी कीमत जो है आज से कम हो जाएगी। तो देखो लिखता है, while fixed assets like plant and machinery are in use, they go down in value owing to normal wear and tear, accidental damage and beyond their routine repairs and maintenance. तो कहीं ना कहीं एसेट की वैल्यू जो है वो कम होती है जब मैं उसे यूज करता हूँ, यूज करता हूँ तो उसके ऊपर वियर और टीयर का मतलब है स्क्रैचेस वगैरह आ जाते हैं, हल्की फुल्की टूट फूट हो जाती है, तो वो है आपका depreciation. They go down in value as they become obsolete. और कई बार मार्केट में नई टेक्नोलॉजी आने की वजह से भी आपको क्या देखना पड़ता है, वैल्यू के अंदर डाउनफॉल देखना पड़ता है, due to change in technology और चेंज इन डिमांड। इसी को हम कहते हैं एक्सपेक्टेड ऑब्सोलिसेंस। जो मुझे पहले से ही पता था कि भाई आज मैं एक्टिवा ले रहा हूं या आज मैं कोई एसेट प्लांट मशीनरी खरीद रहा हूं तो अगले साल इसकी कीमत कम होगी ही होगी, ये मुझे पहले से ही अंदाजा था, अनुमान था। Depreciation is a loss of value of fixed asset in use of account of normal wear and tear. तो या तो नॉर्मल वियर और टीयर की वजह से उसकी कीमत कम हुई है, और एक्सीडेंटल डैमेज, एक्सीडेंटल डैमेज का मतलब है कि कहीं ना कहीं हल्की फुल्की टूट फूट की वजह से, और एक्सपेक्टेड ऑब्सोलिसेंस, मुझे पता है कि जब मार्केट में नई टेक्नोलॉजी आ जाएगी तो मेरी वाली टेक्नोलॉजी जो मैंने आज खरीदी है वो कम हो जाएगी। तो डेप्रिसिएशन का हमने एक नाम और दे दिया सीएफसी। ये national income वाले चैप्टर में काम आएगा। अभी आप इसको याद रख लो कि डेप्रिसिएशन का एक नाम और है कंजप्शन ऑफ फिक्स्ड कैपिटल, यानी जब आपकी फिक्स्ड कैपिटल कहीं ना कहीं कंज्यूम हो रही होती है, वो खर्च हो रही होती है, वो खत्म हो रही होती है, इसीलिए हम उसे कहते हैं depreciation. Because of depreciation fixed assets needs to be replaced. अब एसेट की कीमत कम हो रही है, कीमत क्यों कम हो रही है? क्योंकि एसेट सीधी भाषा में बूढ़ी होती जा रही है, बेकार होती जा रही है, पुरानी होती जा रही है, इसीलिए आपको उसे रिप्लेस करना पड़ेगा। और ये डेप्रिसिएशन भी बिल्कुल उसी तरीके से है। आज मैंने कहा ना कि एक लाख रुपए की एक्टिवा खरीदी, मुझे पता है कि भाई ये पाँच साल तक चलने वाली है, तो इसका मतलब हर साल मैं उसके ऊपर कितने रुपए का डेप्रिसिएशन कैलकुलेट कर रहा हूँ, बीस हज़ार रुपए का। तो बेसिकली आपको पाँच साल बाद बीस हज़ार बीस हज़ार करके उसकी कीमत जीरो होने वाली है। तो लिखता है replacement of fixed assets require the fund. पाँच साल बाद जब वो बेकार हो जाएगी तो आपको नई एसेट तो खरीदनी पड़ेगी। उस टाइम पर provision for the funds is made on annual basis. तो ये जो बीस हज़ार का डेप्रिसिएशन है ना, ये मैं प्रॉफिट से निकालता रहता हूँ और कहाँ डालता रहता हूँ, गुल्लक में। हम यहाँ पर प्रोविजन ऑफ डेप्रिसिएशन या प्रोविजन फॉर डेप्रिसिएशन जो वर्ड यूज करते हैं वो बेसिकली कुछ नहीं है, वो एक गुल्लक है। गुल्लक के अंदर मैं पैसे जोड़ता जा रहा हूँ, हर साल बीस बीस हज़ार रुपये प्रॉफिट से निकाल लेता हूँ डेप्रिसिएशन के नाम पर, इस गुल्लक में जोड़ लेता हूँ, ताकि जब भी मुझे एसेट रिप्लेस करनी हो पाँच साल बाद तो मेरे पास फंड्स जुड़े हों।
एक लाख रुपए एक साथ निकालना मुश्किल है, लेकिन बीस बीस प्रॉफिट से निकालना ईजी है। तो इसीलिए वो वर्ड यूज़ कर रहा है। जैसे आपको एग्जांपल दे रहा है कि आपने एक मशीन खरीदी है दस लाख रुपए की, आपको लगता है कि वो दस साल चलने वाली है, एक्सपेक्टेड लाइफ है, तो मैं उसकी डेप्रिसिएशन निकाल रहा हूँ और ये एक लाख रुपए सालाना, यानी हर साल मैं एक लाख रुपए इस डेप्रिसिएशन रिजर्व फंड में ट्रांसफ़र करूँगा और जब मैं ट्रांसफ़र करूँगा तो दस साल बाद मेरे पास दस लाख रुपए जुड़ जाएंगे और मैं जब नई एसेट खरीदने जाऊंगा तो मेरे पास एसेट खरीदने के लिए दस लाख रुपए इस गुल्लक में होंगे। Significance of depreciation reserve fund, क्या फायदे हैं डेप्रिसिएशन रिजर्व फंड के? एक ही फायदा है भाई, आपको रिप्लेसमेंट करने में हेल्प करता है। It needs to fulfil for the replacement investment. अगर लैक ऑफ डेप्रिसिएशन रिजर्व होगा, अगर आपके पास प्रोविजन में, गुल्लक में पैसे इकट्ठे नहीं होंगे, इकट्ठे है ही नहीं, तो क्या होगा? आप कभी भी एसेट खरीद नहीं पाओगे। Accordingly overall investment in the economy tends to fall. तो अगर आप डेप्रिसिएशन के नाम पर पैसे जोड़कर नहीं रखोगे, दस साल बाद एसेट रिप्लेस करने की बारी आएगी तो आपके पास फंड्स नहीं होंगे, तो आप एसेट रिप्लेस नहीं कर पाओगे, और जब एसेट रिप्लेस नहीं कर पाओगे तो आपके बिजनेस में इन्वेस्टमेंट कम हो जाएगी। This leads to fall in the level of output, इससे आउटपुट गिर जाएगा, अल्टीमेट आपकी एम्प्लॉयमेंट वगैरह गिर जाएगी और इकोनॉमी में स्लो डाउन आना शुरू हो जाएगा। It might caught into level of low level equilibrium trap situation, जहां पर low income cause low demand, आपके पास पैसे कम हैं, उसके बाद आपकी इनकम कम है तो मार्केट में डिमांड भी कम हो जाएगी, और डिमांड कम हो जाएगी तो प्रोडक्शन भी कम हो जाएगी, और इससे आपकी अगेन जब प्रोडक्शन कम होगी तो प्रोड्यूसर भी पैसे कम कमा पाएगा। क्लियर मेरी बात? तो ये थोड़ा सा फायदा है डेप्रिसिएशन रिजर्व फंड का जो आपको समझना है। इसके बाद मैं इस टॉपिक को थोड़ा सा इंपॉर्टेंट मानता हूं, एक्सपेक्टेड और अनएक्सपेक्टेड ऑब्सोलिसेंस। मैं आपको इसके साथ ऊपर ही समझा देता हूं कि जैसे मैंने अभी आपको ये एक्टिवा वाला एग्जाम्पल लिया, मैंने कहा था भाई एक लाख रुपए की एक्टिवा मैंने ली है और उसके ऊपर बीस हज़ार रुपये का डेप्रिसिएशन आपने चार्ज कर लिया, तो आपकी जो एसेट की कीमत बच गई अस्सी हज़ार। ये आपको पहले से ही पता था, ये एक्सपेक्टेड था कि भाई आज मैं एक्टिवा खरीदूंगा तो कहीं ना कहीं मेरी एसेट की वैल्यू कम होगी, आप पहले से ही इसके लिए तैयार थे। तो this is called expected obsolescence. Clear हो गया। अब ये एक्सपेक्टेड ऑब्सोलिसेंस की जगह अचानक से सपोज मेरी एक्टिवा का एक्सीडेंट हो गया, ट्रक ने मेरी एक्टिवा को टक्कर मार दी, उड़ा दिया, उसके परखच्चे उड़ गए, वो गिर गई और बिल्कुल खिंड गई। क्या मैं इसके लिए तैयार था जब मैं एसेट खरीदने गया था? नहीं। अब मैं इसके लिए तैयार नहीं था तो मैं इसको क्या वर्ड यूज करूंगा? अनएक्सपेक्टेड। और अनएक्सपेक्टेड की वजह से मेरा नॉर्मल से ज्यादा नुकसान होने वाला है। नॉर्मल से ज्यादा नुकसान होगा ना। सपोज मैं सोच रहा था कि हर साल मेरी एक्टिवा की कीमत बीस हजार रुपए कम होगी, लेकिन जैसी ट्रक ने टक्कर मारी मेरी एक्टिवा की कीमत जो है वो एक लाख से घटकर वो पचास हजार रुपए घटी और पचास हजार रह गई। तो बीस हजार के लिए तो मैं तैयार था, तो बीस हजार तो एक्सपेक्टेड हो गया। ये जो तीस हजार रुपए एक्स्ट्रा वैल्यू घटी ना, ये मेरा अनएक्सपेक्टेड है और ये मेरा डेप्रीशिएशन नहीं है। अनएक्सपेक्टेड की वजह से मुझे क्या होता है, लॉस। क्लियर मेरी बात? और लॉस को कवर करने के लिए, इस, इस वाले एक्सीडेंट को कवर करने के लिए आपको चाहिए इंश्योरेंस। डन मेरी बात? ये चीज आपको याद रखनी है। जिसके लिए आप पहले से ही तैयार थे वो है डेप्रीशिएशन, और जो अचानक से हुआ है, अचानक से जो कीमत गिरी है, उसके लिए आप तैयार नहीं थे, और ये जो तैयारी नहीं थी इसी को हम कहते हैं अनएक्सपेक्टेड ऑब्सोलिसेंस, और यही आपका लॉस का कारण बनता है। और इस लॉस को आप कवर कर सकते हो किस चीज से, आप इंश्योरेंस से। तो देखो एक्सपेक्टेड ऑब्सोलिसेंस के दो कंपोनेंट हो सकते हैं। एक्सपेक्टेड आपको पहले से ही पता था, या तो मार्केट में टेक्नोलॉजी नहीं आ जाएगी या फिर मार्केट में डिमांड चेंज हो जाएगी। भाई loss in value of fixed asset when they become obsolete due to change in technology. A plant producing black and white TV become obsolete when technology is discovered of colour TV. तो पहले आपके ब्लैक एंड वाइट टीवी चलते थे, उसके बाद आपके कलर टीवी आ गए, तो ब्लैक एंड वाइट वाली टेक्नोलॉजी अपडेट हो, अ, सॉरी आउटडेट हो गई, और आउटडेट होने के कारण उसे अब कोई खरीदता नहीं। ऐसी loss in value of fixed asset when they become obsolete owing to change in demand. पहले रबड़ शूज चलते थे, अब लेदर शूज आ गए, तो रबड़ शूज को कोई खरीदना नहीं चाहता, और जब नहीं चाहता तो यही इसके अंदर समस्या है। क्लियर मेरी बात? Expected obsolescence is estimated by the producer on the basis of their knowledge and experience of the market condition. तो एक्सपेक्टेड ऑब्सोलिसेंस कहीं ना कहीं एस्टिमेटेड बाय द प्रोड्यूसर है, प्रोड्यूसर इसको एस्टिमेट करता है उसके अपने नॉलेज और अपने मार्केट कंडीशंस को स्टडी करते हुए। ओके, अब आ जाता है आपके पास अनएक्सपेक्टेड ऑब्सोलिसेंस। अनएक्सपेक्टेड ऑब्सोलिसेंस होगा किस कारण से? <clears throat> नेचुरल क्लैमिटीज की वजह से। आज भाई मैंने कोई मशीन ली, बाढ़ में डूब गई, अच्छा आग लग गई, तो ये सब अचानक से हो गया, से धरती फटी और उसके अंदर वो गिर गई, बिल्डिंग उसके ऊपर गिर गई, तो अचानक से जो चीज़ें हो रही है जिसके लिए मैं पहले से तैयार नहीं था वो है मेरी अनएक्सपेक्टेड। और अचानक से मार्केट वैल्यू ही गिर गई। <clears throat> भाई मैंने एक लाख रुपए की एक्टिवा खरीदी थी, मार्केट में रिसेशन आ गया, मंदी आ गई, कोई सामान ही खरीदने को तैयार नहीं है, कंपनी ने नई एक्टिवा ही साठ हजार रुपए की कर दी, हो गया ना। तो बेसिकली ये क्या है, इकोनॉमिक रिसेशन की वजह से जब मेरी कीमतें गिर जाती हैं तब मैं उसको कहता हूं capital loss. These loss are not a part of depreciation और डेप्रिसिएशन रिजर्व फंड। मैं इस लॉस को कभी भी डेप्रिसिएशन रिजर्व फंड से कवर नहीं कर सकता, मैं इसे डेप्रिसिएशन का हिस्सा नहीं मान सकता। बेसिकली ये लॉस है और लॉस को आप हमेशा कवर कर सकते हो इंश्योरेंस से।
क्लियर मेरी बात? तो देखो अब इसके बाद आपके दो इंपॉर्टेंट डिफरेंस हम आपके पास स्टडी करने को मिलेंगे। सबसे पहले आ जाता है एक्सपेक्टेड ऑब्सोलिसेंस और unexpected obsolescence. It refers to fall in value of fixed asset due to change in technology और चेंज इन डिमांड। तो एक्सपेक्टेड आपको पहले से ही पता था, या तो डिमांड चेंज हो जाएगी या तो टेक्नोलॉजी चेंज हो जाएगी। ये आपके डेप्रिसिएशन का हिस्सा है और आप इसे डेप्रिसिएशन रिजर्व फंड बनाकर मैनेज कर सकते हो। अनएक्सपेक्टेड आपको पहले से पता नहीं था, नेचुरल क्लैमिटीज़ का, नेचुरल आपदाओं का आपको पता नहीं होता, तो उसी की वजह से जब आपको कोई नुकसान हो गया तो ये है आपका अनएक्सपेक्टेड ऑब्सोलिसेंस। ये डेप्रिसिएशन का बिल्कुल भी हिस्सा नहीं है, ये तो बल्कि कैपिटल लॉस है, नुकसान है जो आपको भुगतना पड़ेगा और इस लॉस को कवर करने के लिए आप इंश्योरेंस का सहारा ले सकते हो। क्लियर? तो जब भी आप एसेट का इंश्योरेंस करा रहे हो तो आप उसको एक्सपेक्टेड के लिए नहीं करा रहे, आप उसे अनएक्सपेक्टेड के लिए करा रहे हो, ये बात याद रखना। क्लियर मेरी बात? इसके बाद आपके पास आ जाता है कंजप्शन ऑफ फिक्स्ड कैपिटल और कैपिटल लॉस। अभी अभी मैंने कहा था कंजप्शन ऑफ फिक्स्ड कैपिटल जो है डेप्रिसिएशन का दूसरा नाम है, तो बेसिकली वो डेप्रिसिएशन और कैपिटल लॉस के बीच में डिफरेंस पूछ रहा है। तो डेप्रिसिएशन जो था वो एक्सपेक्टेड था और कैपिटल लॉस जो था वो अनएक्सपेक्टेड था। तो डेप्रिसिएशन एक्सपेक्टेड था, it is due to change in technology और चेंज इन डिमांड। तो नॉर्मल वियर और टीयर की वजह से होगा, एक्सीडेंटल डैमेज और एक्सपेक्टेड ऑब्सोलेंस की वजह से होगा, ये नेचुरल क्लैमिटीज़ की वजह से होना है और इकोनॉमिक रिसेशन की वजह से अचानक अगर आपकी मार्केट में एसेट्स की कीमत घट गई, ये उसकी वजह से होगा। इसके बाद कॉजेज, कारण क्या है? Loss of value of fixed asset, क्योंकि मैं उसे कॉन्टिन्यूसली यूज कर रहा हूं तो नॉर्मल वियर टीयर स्क्रैच व्रैच आते जा रहे हैं, इसलिए कीमत घट रही है। यहाँ पर क्या हो रहा है, चाहे एसेट यूज हो रही है नहीं हो रही है, उसके ऊपर बिल्डिंग गिर गई, उसके ऊपर खंबा गिर गया, उसमें आग लग गई, तो ये सब अचानक से हो रहा है, तो ये तब भी हो सकता है जब वो यूज में नहीं है। इसके बाद फिर से वही, मैं इसे डेप्रिसिएशन रिजर्व फंड से मैनेज कर सकता हूं और मैं इसको इंश्योरेंस से मैनेज कर सकता हूं। क्लियर है मेरी बात यहां तक? अब डेप्रिसिएशन और डेप्रिसिएशन रिजर्व फंड में डिफरेंस पूछा है। भाई डेप्रिसिएशन तो एसेट की कीमत का घटना है, डन मेरी बात, और फंड जो पैसा मैं उसके लिए जोड़ कर रख रहा हूं, दोनों बातें बिल्कुल सिंपल सिंपल हैं। तो depreciation is the loss of fixed assets, चाहे वो नॉर्मल वियर और टीयर की वजह से हो रहा है, चाहे वो एक्सीडेंटल डैमेजेस की वजह से हो रहा है, चाहे एक्सपेक्टेड ऑब्सोलिसेंस की वजह से हो रहा है, पर वैल्यू घट रही है, यही है आपका depreciation. On the other hand depreciation reserve fund is a provision of funds. ये प्रोविजन ऑफ फंड्स है, पैसे को जोड़ कर रख लिया विद डेप्रिसिएशन लॉसेस। तो जो ये डेप्रिसिएशन की वजह से लॉस हो रहा है, इसको मैं प्रॉफिट एंड लॉस में से चार्ज कर लेता हूं, यानी मैं पी एंड एल अकाउंट से डेप्रिसिएशन के नाम पर पैसा निकालता रहता हूं, प्रॉफिट में से निकालता रहता हूं और इस गुल्लक में जोड़ता रहता हूं। These fund are use for replacement. ये क्यों जोड़ रहा हूं? क्योंकि मैं इससे आगे जाकर एसेट्स को रिप्लेस कर सकूं। They are worn out और when these assets become obsolete और आउटडेटेड। हो गया ओके।
What is current replacement cost? देखो नाम से ही पता लग रहा है रिप्लेसमेंट कॉस्ट तो यानी कि कहीं ना कहीं एसेट को बदलने का खर्चा, लेकिन करंट का मतलब हो गया इस करंट अकाउंटिंग ईयर में। It refers to the estimated value of a depreciation for producing all units in the economy during an accounting year. तो बेसिकली आप जो भी आप सामान बना रहे हो, प्रोड्यूस कर रहे हो, तो कहीं ना कहीं एसेट ही यूज़ करोगे। एसेट यूज़ करोगे तो उसके ऊपर टूट फूट होगी, उसकी वैल्यू कम हो जाएगी। तो करंट रिप्लेसमेंट कॉस्ट का मतलब क्या हुआ कि जब आप करंट अकाउंटिंग ईयर में अगर कोई एसेट चेंज करना चाह रहे हो तो अगर एसेट में कितना डेप्रिसिएशन लग रहा है, ये सारी बातें आपकी करंट रिप्लेसमेंट कॉस्ट में आ जाती है। तो estimated value of depreciation for producing units in the economy during an accounting year. सीधी भाषा में करंट ईयर के अंदर आपका कितना डेप्रिसिएशन लग रहा है जब आप उस मशीन को यूज करके सामान बना रहे हो, ये है इसका मतलब। इसके बाद आपके पास स्टॉक और फ्लो आ जाता है। छोटा सा कॉन्सेप्ट है, कई बार म-, मल्टीपल Choice क्वेश्चंस में आपको ज़्यादा देखने को मिलता है, बहुत ही रेयर होता है कि वो आपको डायरेक्ट क्वेश्चन दे दे, लेकिन हमें पढ़ना बहुत ज़रूरी है। तो स्टॉक और फ्लो, स्टॉक कहीं ना कहीं पॉइंट ऑफ टाइम कंसेप्ट है। पॉइंट ऑफ टाइम का मतलब कि मैं अभी की बातें कर रहा हूँ। सपोज मैंने कहा कि अभी मेरे गोडाउन में कितना सामान रखा है, कितने गुड्स रखे हैं, मैंने कहा जी हज़ार पीस रखे हैं। सपोज इस पेन के हज़ार पीस रखे हैं, तो हज़ार पीस पेन के रखे हैं, इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब, इसका मतलब कि अभी की बात कर रहा हूँ, कितना सामान आया कितना सामान गया उसकी बात ही नहीं कर रहा। तो ये है आपका पॉइंट ऑफ टाइम, अभी की बात करता है। फ्लो जो होता है वो होता है आपका period of time concept. Period of time concept का मतलब, पीरियड ऑफ टाइम का मतलब है कि ये टाइम पीरियड की बात करता है। भाई एक महीने में गोडाउन में कितना सामान आया और कितना सामान गया, सीधी भाषा में आपने कितना सामान परचेज किया, कितना सामान सेल किया एक महीने के दौरान, ये है आपका फ्लो कंसेप्ट। तो फ्लो कंसेप्ट हमेशा पीरियड ऑफ टाइम पर मेजर होता है, चाहे वो पर डे हो, चाहे वो पर वीक हो। तो इस तरीके से पर मंथ, पर ईयर, जब आप इस तरीके से चीज़ों को स्टडी करते हो तब वो आपका बन जाता है फ्लो कंसेप्ट। तो मीनिंग ऑफ स्टॉक कंसेप्ट मतलब a stock is a quantity measured at a particular point of time. तो एक स्टॉक जो होता है वो उसे आप मेजर करते हो at a particular point of time. एक जनवरी को 2023 को मेरे बैंक अकाउंट में बीस हज़ार रुपये रखे हैं, तो ये एक जनवरी की बात कर रहा है, इससे पहले की बात नहीं कर रहा, इससे बाद की बात नहीं कर रहा। दस जनवरी को मेरे खाते में पच्चीस हज़ार रुपये रखे हैं, तो ये सिर्फ दस जनवरी की बात कर रहा है, ना तो ये नौ जनवरी की बात कर रहा है और ना ये आपकी <clears throat> ग्यारह जनवरी की बातें कर रहा है। All values of stocks are measured at a specific point of time. Capital and quantity of money are notable example of stock variable. तो कैपिटल का मतलब आपके पास कितनी पूंजी है, बिजनेस में कितनी पूंजी लगा रखी है, आपके पास कितने पैसे हैं, ये सब आपका स्टॉक वेरिएबल है। क्लियर मेरी बात? इसके बाद आपके पास आ जाता है फ्लो वेरिएबल। फ्लो वेरिएबल कहीं ना कहीं पीरियड ऑफ टाइम कंसेप्ट है।
Period of time concept बोले तो एक साल में आपने क्या किया, एक महीने में आपने क्या किया, एक हफ्ते में, एक दिन में, एक घंटे में आपने क्या किया। यहाँ पर टाइम के बिना चीज़ों को हम मेज़र नहीं कर सकते। जैसे हम स्पीड की बात करते हैं, से 110 किलोमीटर प्रति घंटा, तो ये जो प्रति घंटा है that is called, मैं टाइम के साथ स्पीड को मेज़र कर पा रहा हूँ, that is called period of time concept. You may get 1000 rupees per month as pocket allowance. You may spending 50 rupees every day in canteen. You are getting 4% annual interest on deposit. तो देखो तीनों जगह पर आपने टाइम की वैल्यू देखी, यहाँ पर एवरी डे का मतलब प्रतिदिन था, उसके बाद यहाँ पर पर मंथ था और यहाँ पर आपको एनुअल इंटरेस्ट पर ईयर था। तो इसीलिए जब भी हम चीज़ों को स्टडी करते हैं टाइम के रिलेशन में, पीरियड ऑफ टाइम कंसेप्ट को स्टडी करते हैं, तब वो आपका बन जाता है फ्लो कंसेप्ट। अब एक इंपॉर्टेंट बात और, जैसे आप प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट बनाते हो वो है आपका पीरियड कंसेप्ट, क्योंकि आप उसे 1 अप्रैल से लेके 31 मार्च के लिए बना रहे हो। डन। इसके बाद जब आप बैलेंस शीट बनाते हो, बैलेंस शीट के नीचे लिखते हो balance sheet as at, balance sheet as at 31 March, तो बेसिकली आप सिर्फ 31 मार्च की बातें करते हो, ना तो उससे पहले की बातें करते हो, ना तो उसके बाद की बातें करते हो। तो बेसिकली आप जब भी पॉइंट ऑफ टाइम अभी की बात कर रहे हो तो वो स्टॉक कंसेप्ट है, और जब भी आप टाइम पीरियड को कवर अप करने की कोशिश कर रहे हो तो वो आपका पीरियड कंसेप्ट है, फ्लो कंसेप्ट है। ओके, तो देखो कई सारी चीज़ें आपको देने की कोशिश की है, जैसे वेल्थ हो गया, मेरे पास कितनी संपत्ति है, उसके बाद quantity of supply of in a country, एक कंट्री के अंदर कितने पैसे हैं, ये सब आपका स्टॉक कंसेप्ट है। एक्सपेंडिचर ऑफ मनी का मतलब आप कितना खर्चा कर रहे हो एक दिन में, एक हफ्ते में, तो इस तरीके से ये हो गया आपका फ्लो कंसेप्ट। उसके बाद बैंक डिपॉजिट, आपके बैंक में कितने पैसे पड़े हैं, स्टॉक कंसेप्ट। तो इसके बाद डिस्टेंस बिटवीन दिल्ली और मुंबई, मुंबई और दिल्ली के बीच में कितना डिफरेंस है, ये सेम रहता है, it is a point of time concept. Change in supply of money as on January first 2016, तो मनी सप्लाई में ये कितना चेंज आ रहा है, तो बेसिकली 1 जनवरी की बात कर रहा है, तो यहाँ पर भी आपके पास ये स्टॉक कंसेप्ट हो गया। लेबर फोर्स की बातें कर रहा है कि अभी आपके पास कितने लेबर हैं, तो ये भी आपका स्टॉक कंसेप्ट हो गया। Number of birth, number of birth का मतलब आपके कितने लोगों ने यहाँ पर जो है वो जन्म ले रखा है, तो जो जब जन्म लिया नंबर ऑफ बर्थ यानी कि एक महीने में, एक साल में कितने जन्म हुए, आज कितने बच्चे पैदा हुए, आज बात कर रहा हूँ, लेकिन बच्चे कितने पैदा हुए यानी आज की डे के हिसाब से, तो ये आपका फ्लो कंसेप्ट हो गया। आपकी इनकम कितनी है, इनकम को आप हमेशा कहीं ना कहीं फ्लो कंसेप्ट मानते हो। तो इस तरीके से ढेर सारे एग्जाम्पल्स हैं, आप समझोगे इसको तो बिल्कुल क्लियर कट समझ में आ जाएगा। अगर आपको लगे कोई पॉइंट समझ में नहीं आ रहा तो मैं उसका शॉर्ट्स बनाकर आपको डाल दूंगा। क्लियर है मेरी बात यहाँ तक?
उसके बाद स्टॉक और फ्लो कंसेप्ट के बीच में डिफरेंस आ जाता है। स्टॉक जो है पॉइंट ऑफ टाइम कंसेप्ट है और ये पीरियड ऑफ टाइम कंसेप्ट है। यहाँ टाइम डायमेंशन को स्टडी नहीं करते, it is measured at a specific point of time. यहाँ पर पर डे, पर वीक ऐसा कोई कंसेप्ट नहीं है। मैं अभी की बात करता हूँ, एक सेकंड पहले की बात नहीं करता, एक सेकंड बाद की बात नहीं करता। ये टाइम डायमेंशनल है, ये हमेशा टाइम के साथ कंपेयर होके ही स्टडी होगा। It is measured per hour, per unit, per month, इस तरीके से। स्टॉक इंपैक्ट द फ्लो, सीधी भाषा है भाई, गोडाउन के अंदर सामान ज्यादा रखा है तो आप बेच ज्यादा पाओगे, तो stock impact the flow. Greater the stock of capital, greater will be the flow of goods and services. अगर आपके पास बिजनेस में पूंजी ज़्यादा इन्वेस्ट कर रखी है तो आप ज़्यादा सामान बनाकर बेच सकते हो, बिल्कुल clear. Flow impact the stock, अगर आप ज़्यादा इनकम कमा रहे हो, हर महीने आपकी सैलरी बढ़ती जा रही है, तो आपकी कैपिटल यानी आप ज़्यादा वेल्थ क्रिएट कर पाओगे, ज़्यादा पूंजी क्रिएट कर पाओगे। Is the stock of wealth with the people, greater is the stock of wealth with the people. तो अगर आपकी इनकम ज़्यादा है, फ्लो ज़्यादा है, तो स्टॉक भी ज़्यादा क्रिएट होगा। क्लियर मेरी बात यहाँ तक? तो दोनों एक दूसरे पर कहीं ना कहीं म्यूचुअली इंटरडिपेंडेंट है। Stock impact the flow, flow impact the stock, यही बात वो यहाँ लिखने की कोशिश कर रहा है। भाई मैं अगर दो हज़ार रुपये महीना बैंक में जमा कराता हूँ और हज़ार रुपये महीना बैंक से निकाल लेता हूँ, तो इसका मतलब क्या हुआ, हज़ार रुपये तो जुड़ ही रहे हैं ना, और जब जुड़ रहे हैं तो बैंक के अंदर पैसे बढ़ते रहेंगे। इसलिए वो यहाँ पर कहता है कि ज़्यादा फ्लो होगा तो कैपिटल भी ज़्यादा होगी, स्टॉक भी ज़्यादा होगा। ओके मेरी बात। इसके बाद are the examples of following stock और फ्लो, तो फिर से ये वही आ गया आपके पास। इन्वेस्टमेंट फ्लो कंसेप्ट है, कितने पैसे इन्वेस्ट कर रहे हो। मनी एक्सपेंडिचर फ्लो कंसेप्ट है, एक महीने एक दिन में आपने कितने खर्चे किए। सौ रुपये का नोट आपका स्टॉक कंसेप्ट है, उसकी वैल्यू सेम रहती है, कांस्टेंट रहती है। फैमिली कंजप्शन ऑफ शुगर, एक महीने में एक दिन में फैमिली कितनी चीनी कंज्यूम कर लेती है। सर्विस ऑफ ए ट्यूटर, वो डेली आपको पढ़ाने आता है। Production of a cement flow concept है। मशीनरी जो है कि भाई आज मेरे पास कितनी मशीनें रखी हैं, तो ये आपका स्टॉक कंसेप्ट है। क्लियर मेरी बात। इसके बाद आपके पास आ जाता है four sectors of the economy. देखो इकोनॉमी में चार सेक्टर है हमारे पास, household sector, producer sector, government sector और rest of the world sector. इसको समझने के लिए मैं आपको एक बार एक डायग्राम समझा देता हूं, उसके बाद आपकी इसकी इसकी एक्सप्लेनेशन जो है बहुत ही ज़्यादा, बहुत ही ज़्यादा सिंपल हो जाएगी। तो मैं इसको एक डायग्राम के थ्रू क्रिएट करने की कोशिश करता हूं ताकि आपको ये बिल्कुल क्लियर हो जाए। ये है आपका house hold sector. House hold sector का मतलब है सोसाइटी। सोसाइटी के पास सारे के सारे फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन होते हैं। फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन बोले तो लैंड, लेबर, कैपिटल और एंटरप्रेन्योर।
Factor of production, land, labour, capital और एंटरप्रेन्योर, ये चारों के चारों फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन सोसाइटी के पास होते हैं। अब सोसाइटी के पास होते हैं तो सोसाइटी प्रोड्यूसर सेक्टर को ये फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन प्रोवाइड करती है, ये फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन प्रोवाइड करती है। अब ये लैंड, लेबर, कैपिटल, एंटरप्रेन्योर यहाँ जाकर खाली बैठेंगे क्या? प्रोड्यूसर सेक्टर में जाकर क्या करेंगे? प्रोडक्शन करेंगे, यहाँ पर जाकर गुड्स एंड सर्विसेज बनाएंगे। क्लियर हो गया? क्या फ्री में बना देंगे क्या? भाई लेबर जा रही है घर से उठकर फैक्ट्री में काम करने, तो क्या वो फ्री के लिए जा रही है? नहीं, कभी भी नहीं। तो बेसिकली यहां पर क्या होगा, प्रोड्यूसर सेक्टर उनको देगा फैक्टर इनकम। क्या देने वाला है? Factor income. फैक्टर इनकम बोले तो रेंट, वेजेस, इंटरेस्ट और प्रॉफिट। लैंड को देगा किराया, लेबर को देगा वेजेस, कैपिटल के ऊपर ब्याज यानी इंटरेस्ट देगा, और एंटरप्रेन्योर मतलब होता है बिजनेसमैन, और वो बिजनेसमैन को देने वाला है प्रॉफिट। क्लियर मेरी बात? यहां तक कोई डाउट? तो जब मैं हाउस होल्ड की डेफिनेशन लिखने वाला हूं तो क्या लिखूंगा? हाउस होल्ड सेक्टर जो है वो ओनर है फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन का, और वो फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन देता है प्रोड्यूसर सेक्टर को, किसके बदले? इन रिटर्न ऑफ सैलरी। हो गया क्लियर? यहां तक कोई डाउट? अब आ जाते हैं इसके बाद प्रोड्यूसर सेक्टर के एंगल पर। अब प्रोड्यूसर सेक्टर ने ये गुड्स एंड सर्विसेज बनाकर रख रखी है, क्या ये अपने पास ही रखेगा? अरे नहीं भाई, ये गुड्स एंड सर्विसेज को सेल करेगा। Sale of goods and services किसको बेचेगा? हाउस होल्ड सेक्टर को। फ्री में दे देगा क्या ये सामान? नहीं। और हाउस होल्ड सेक्टर को बदले में इनको क्या देना पड़ेगा? कंजप्शन एक्सपेंडिचर। यानी हाउस होल्ड वाले इन सामान के ऊपर, इन गुड्स एंड सर्विसेज के ऊपर क्या करने वाले हैं? खर्चा करने वाले हैं। तो अगर अब आप डेफिनेशन लिखो हाउस होल्ड सेक्टर की, तो देखो कितनी बढ़िया और कितनी इजी डेफिनेशन होगी। हाउस होल्ड सेक्टर प्रोवाइड करता है factor of production producer sector को, क्लियर, और उसके बाद बदले में वो उनसे फैक्टर इनकम ले लेता है। एक दूसरा पॉइंट हम यहां पर लिखने वाले हैं, जो goods and services producer sector ने बनाई थी वो हाउस होल्ड सेक्टर कंज्यूम करता है और बदले में एक्सपेंडिचर करता है ऑन गुड्स एंड सर्विसेज। किसको देता है वो पैसा? प्रोड्यूसर सेक्टर को। तो देखो यही चीज वो यहां लिख रहा है, it includes consumer of goods and services. Household sector जो है वो कंज्यूमर है गुड्स एंड सर्विसेज का। Household sector are also the owners of factor of production. सारे के सारे फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन का मालिक हाउस होल्ड सेक्टर ही है। अब प्रोड्यूसर सेक्टर में देखो कैसे लिखने वाले, प्रोड्यूसर सेक्टर सबसे पहले फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन को हायर करता है हाउस होल्ड सेक्टर से, यही बात है। फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन को सबसे पहले हायर करेगा और बदले में उनको फैक्टर इनकम देगा। अब मैं प्रोड्यूसर सेक्टर के एंगल से ये बातें लिख रहा हूँ, और उसके बाद जो गुड्स एंड सर्विसेज इसने मैन्युफैक्चर कर ली ये प्रोवाइड करेगा हाउस होल्ड सेक्टर को और बदले में उनसे इनकम जनरेट करने वाला है। तो बेसिक बिल्कुल ठीक लिखेगा, it includes all the production unit in the economy. तो हाउस होल्ड सेक्टर जो होता है वो बेसिकली सारे की सारी प्रोडक्शन यूनिट को कवर अप करता है। For the production of goods and services, goods and services बनाने के लिए They hire factor of production like land, labour, capital, entrepreneurs from the household. और बदले में उनको क्या पे करता है? फैक्टर इनकम। अब गवर्नमेंट सेक्टर, अब भाई गवर्नमेंट सेक्टर, अब ये टू सेक्टर मॉडल था, मैंने यहाँ पर सिर्फ दो ही सेक्टर्स लिए थे, तो इसलिए मैं इस सेक्टर मॉडल को कह देता हूँ टू सेक्टर मॉडल। अब यहाँ पर तीसरा सेक्टर और अगर मैं जोड़ दूं से गवर्नमेंट, यहाँ पर मैंने गवर्नमेंट को और जोड़ दिया, तो यहाँ पर गवर्नमेंट क्या करने वाली है? गवर्नमेंट भी कहीं ना कहीं इनके लिए, हाउस होल्ड के लिए, प्रोड्यूसर सेक्टर के लिए वेलफेयर करने वाली है। जो सामान प्रोड्यूसर सेक्टर बनाकर नहीं देगा वो गवर्नमेंट बनाकर देगी। जैसे सपोज, अ, पार्क है, पार्क में लोग फ्री में घूमने जाते हैं, उसके लिए कोई पैसा आपको खर्च करना नहीं पड़ता। तो प्राइवेट प्लेयर तो ये बनाकर देने से रहे, तो ये कौन बनाकर देगा? ये आपको गवर्नमेंट बनाकर देगी। ऐसे डिफेंस, डिफेंस यानी लोगों की सुरक्षा, लोगों की सुरक्षा प्राइवेट लोग तो करने से रहे, तो बेसिकली ये कौन करने वाला है? ये गवर्नमेंट करने वाली। तो ये सारे खर्चे भी गवर्नमेंट करती है। तो it includes government as a welfare agency, तो गवर्नमेंट कहीं ना कहीं वेलफेयर का काम भी करती है, और government as a producer, as a welfare agency ये लॉ एंड ऑर्डर और डिफेंस को मेंटेन करती है। इसके ऊपर ढेर सारा पैसा इनको खर्च करना पड़ता है और यही आपकी इकोनॉमी में सबके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इसके बाद rest of the world fourth sector आ जाता है। यहाँ पर आपका रेस्ट ऑफ द वर्ल्ड का मतलब एक्सपोर्ट और इंपोर्ट जुड़ जाता है। ये वो ग्लोबलाइजेशन वाला कंसेप्ट है। यहाँ इन तीनों सेक्टर्स तक तो आप अपने देश की बातें कर रहे थे। इसका मतलब जब आपके देश में ग्लोबलाइजेशन नहीं होती, यानी आप दूसरे देशों से व्यापार नहीं कर रहे होते, तो थ्री सेक्टर्स तक ही होते। लेकिन जैसे ही आप अपने गेट ओपन करते हो इकोनॉमी के, जैसे ही आप अपनी इकोनॉमी को ग्लोबलाइज करते हो, तो आपका फोर्थ सेक्टर भी उसमें जुड़ जाता है। और ये फोर्थ सेक्टर है, it includes all activities which are export related to export and imports of goods, flow of capital from domestic and economic rest of the world. तो यहाँ पर गुड्स एंड सर्विसेज का लेन देन होना शुरू हो जाता है, एक्सपोर्ट इंपोर्ट शुरू हो जाता है, और कहीं ना कहीं आपके इकोनॉमी के अंदर बाहर से फॉरेन कैपिटल आने लगती है और आप कहीं दूसरे देशों में भी पैसा इन्वेस्ट करना शुरू कर देते हो। तो इसीलिए आपका यहाँ पर एक्सटर्नल सेक्टर या rest of the world sector में एक्सपोर्ट और इंपोर्ट्स आ जाते हैं। अब आ जाते हैं इंटर सेक्टोरल फ्लो। चारों सेक्टर्स तो हमने स्टडी कर लिए, लेकिन इंटर सेक्टोरल फ्लो, एक सेक्टर दूसरे सेक्टर को क्या-क्या प्रोवाइड करता है। अभी जैसे हमने ये वाला जो फ्लो चार्ट बनाया है, ये कि भाई किस तरीके से कौन सी चीज कहां फ्लो कर रही है, तो ये है आपका इंटर सेक्टोरल फ्लो। अब मैं कह सकता हूं कि हाउस होल्ड सेक्टर प्रोड्यूसर को क्या-क्या प्रोवाइड करता है और प्रोड्यूसर सेक्टर हाउस होल्ड को क्या-क्या प्रोवाइड करता है। तो इंटर सेक्टोरल फ्लो का मतलब है एक सेक्टर दूसरे सेक्टर को क्या चीजें दे रहा है, एक सेक्टर दूसरे सेक्टर पर कैसे डिपेंडेंट है, ये सारी चीजें आप यहां पर स्टडी करने वाले हो। Each sector of an economy depends on the other in way or other. कहीं ना कहीं एक सेक्टर दूसरे सेक्टर पर डिपेंड होगा ही होगा। This is called intersectoral interdependence.
Like household sector depends on producer, household sector producer पर डिपेंड है क्योंकि गुड्स एंड सर्विसेज वही बना कर देगा जिसे वो कंज्यूम करेंगे। प्रोड्यूसर सेक्टर भी हाउस होल्ड सेक्टर पर डिपेंड है क्योंकि फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन कौन देगा, household sector. These are needed for the production of goods and services. ऐसी गवर्नमेंट सेक्टर भी डिपेंड है प्रोड्यूसर और हाउस होल्ड सेक्टर पे। अगर हम गवर्नमेंट को टैक्स नहीं देंगे, नॉन टैक्स रिवेन्यू नहीं देंगे, यानी कि फीस फाइन पेनल्टीज चालान वगैरह पे नहीं करेंगे, गवर्नमेंट की इनकम नहीं होगी, तो गवर्नमेंट हमें सब्सिडीज कैसे देगी। उसके बाद producer and household depends upon the government for administrative services beside law and order and defence. तो बेसिकली यहाँ पर हाउस होल्ड सर्विसेज जो हैं वो आपको यस यानी गवर्नमेंट को भी कहीं ना कहीं प्रोवाइड करता है आपको house administrative services, law and order, तो गवर्नमेंट भी कहीं ना कहीं प्रोड्यूसर्स को चीज़ें प्रोवाइड करता है। तो इसलिए प्रोड्यूसर और हाउस होल्ड भी गवर्नमेंट पर डिपेंड हैं इन सारी सर्विसेज के लिए, क्योंकि ये आम आदमी प्रोवाइड नहीं कर सकता। तो intersectoral interdependence leads to intersectoral flows. जब एक सेक्टर दूसरे पर निर्भर है तभी तो ये फ्लो जनरेट हुआ है। अगर एक सेक्टर दूसरे सेक्टर पर निर्भर होता ही नहीं तो मैं उससे पूछता भी नहीं, भाई तुझे क्या चाहिए, either in the form of goods and services और in the form of money. Intersectoral flow in the form of money called money flow. Intersectoral flow in the form of goods and services is called real flow. Following are the brief description of real and money flow. तो जब भी पैसे का लेन देन होता है तो उसे हम मनी फ्लो कहते हैं, और जब भी आपका गुड्स एंड सर्विसेज का लेन देन होता है तो हम उसे रियल फ्लो कहते हैं। तो जब मैं इस डायग्राम को क्रिएट कर रहा था ना, तो मैंने आपके साथ साथ ये अलग ही कर दिए थे। देखो ये दोनों चीज़ें, ये वाली दोनों चीज़ें, sale of goods and services and factor of production, यहाँ पर सामान का लेन देन हो रहा है या सर्विसेज का लेन देन हो रहा है, तो इसीलिए हम इसको कहते हैं रियल फ्लो, इसे हम कहते हैं रियल फ्लो। और ऐसे ही आपका यहाँ पर देखो आपने तनख्वाह दी या आपने खर्चा किया तो ये पैसों में होगा, इसे हम कहते हैं मनी फ्लो। तो जब भी वो मेरे से पूछे रियल फ्लो क्या है टू सेक्टर मॉडल में, तो मैं कहूँगा कि भाई हाउस होल्ड सेक्टर ने फैक्टर सर्विसेज दी, फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन दिए प्रोड्यूसर को, एक तरफ का रियल फ्लो। अब दूसरा, प्रोड्यूसर सेक्टर ने गुड्स एंड सर्विसेज दी हाउस होल्ड सेक्टर को, ये है आपका रियल फ्लो। क्लियर हो गया? तो देखो यहां पर यही बातें वो लिखने वाला है। Real flow refers to the flow of goods and services among the different sector in the economy. Flow of factor services from household sector to producer sector, ये तो हमने कहा ही था फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन दिए, and flow of goods and services from producer sector to household sector are the example of real flow. तो ये इसने बिल्कुल अलग करके बना दिया, मैंने ये दोनों ही ऊपर के सेक्शन में बना दिए, इसने अलग-अलग करके बना दिए। तो आप कैसे भी बना सकते हो, सिर्फ डायग्राम को एक्सप्लेन करना है और समझना है।
Money flow refers to the flow of money across the different sector, flow of factor payment by the producer sector to the household sector. तो जैसे ही फैक्टर पेमेंट्स करते हैं प्रोड्यूसर सेक्टर हाउसहोल्ड को, तब मनी इन्वॉल्व, इन्वॉल्व होगी। और जब हम गुड्स एंड सर्विसेज को खरीदते हैं, and flow of money from household sector to producer sector on purchase of goods and services are the example of money flow. Clear मेरी बात यहां तक? कोई डाउट हो गया? ओके। तो ये देखो, फिर वो उसने जो मैंने जो नीचे वाली दोनों लाइंस बनाई थी डायग्राम में, इसने वो थोड़ा सा बड़ा या कॉम्प्लिकेटेड कर दिया, और कुछ नहीं है। इम्प्लीकेशन, ये मैं इंपॉर्टेंट मानता हूं, इससे कई बार क्वेश्चन आ जाता है कि each money flow is a reciprocal of real flow. भाई अगर मैं सामने वाले को गुड्स एंड सर्विसेज दूंगा तभी तो वो बदले में मुझे पैसे देगा। मैं सामने वाले के पास जाकर काम करूंगा, फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन प्रोवाइड करूंगा, तभी तो मुझे वो फैक्टर इनकम देगा। तो बेसिकली यहां पर मतलब क्या है कि भाई रियल फ्लो अगर एक डायरेक्शन में होगा तभी तो मनी फ्लो अपोजिट डायरेक्शन में होगा। Thus money flow from the household to the producer is a reciprocal of real flow of goods and services from producer to household. जब रियल फ्लो हुआ तभी तो मनी फ्लो हुआ, मनी फ्लो हुआ तभी तो रियल फ्लो हुआ, ये दोनों एक दूसरे के रेसिप्रोकल हैं। Likewise money flow from the producer to household is the reciprocal of factor services from household to producer. Clear है मेरी बात? इसके बाद रियल फ्लो और मनी फ्लो का डिफरेंस आ जाता है। Real flow refers to the flow of goods and services among the different sectors in the economy. इसी को हम कहते हैं फिजिकल फ्लो। ठीक है, यहाँ पर गुड्स एंड सर्विसेज का लेन देन हो रहा है, सामान का लेन देन हो रहा है, इसीलिए हम इसे कह रहे हैं फिजिकल फ्लो। तो क्यों? क्योंकि यहाँ पर फिजिकल आउटपुट और सर्विसेज का लेन देन हो रहा है। Money flow refers to the flow of money, यहाँ पर पैसों का लेन देन हो रहा है, इसीलिए मैं इसे यहाँ पर नॉमिनल फ्लो कहता हूँ। यहाँ पर आपके पास <clears throat> यहाँ पर it is the flow of monetary transactions. देखो, it is the flow of monetary transactions among the different sector and according to nominal flow higher level of money flow needs higher level of output in the economy. तो लिखता है जब हायर लेवल ऑफ आउटपुट होगा, higher level of real flow होगा, तभी आपका higher level of output in the economy होगा। जब ज़्यादा सामान घूमेगा तभी तो प्रोडक्शन ज़्यादा होगी, और प्रोडक्शन ज़्यादा होगी तो कहीं ना कहीं आपके लिए जीडीपी ज़्यादा होगी, आपकी इकोनॉमी ग्रो जल्दी करेगी। और मनी फ्लो ऐसा कुछ नहीं करता कि उसके लिए आउटपुट ज़्यादा चाहिए, मनी फ्लो या पैसा तो वैसे भी घूमता रहता है। क्लियर है मेरी बात? तो higher level of money flow needs not necessarily higher level of output. तो मनी फ्लो से आउटपुट ज़्यादा हो ना हो इससे कोई फर्क नहीं पड़ता, या मनी फ्लो जो है वो आपके आउटपुट को इंपैक्ट नहीं डालता। क्लियर है मेरी बात?
Money flow is the opposite of real flow, ये अभी अभी हमने ऊपर पढ़ ही लिया था, तो दोबारा पढ़ने का ऐसा कोई लॉजिक बचेगा नहीं। इसके बाद आपके पास आ जाता है circular flow of income. Circular flow of income का मतलब क्या हुआ कि यहाँ पर आपका सर्कुलर फ्लो है, इनकम जो है वो सर्कुलेट कर रही है, उसके बाद पैसा जो है वो घूमे जा रहा है एक सेक्टर से दूसरे सेक्टर। लिखता है in every economy there are three never stop activities, production of goods and services. सबसे पहले गुड्स एंड सर्विसेज को आप मैन्युफैक्चर कर रहे हो, उसके बाद जनरेशन ऑफ इनकम, आप कहीं ना कहीं इनकम जनरेट कर कर किसको प्रोवाइड करने वाले हो, आप प्रोवाइड करने वाले हो फैक्टर हाउस होल्ड सेक्टर को, तो in the terms of wages, rent, interest और प्रॉफिट एंड एक्सपेंडिचर। तीसरा काम भी यहाँ पर हो रहा है, और वो तीसरा काम कौन सा है आपका, वो तीसरा काम है आपका एक्सपेंडिचर करना, चीज़ों पर, गुड्स एंड सर्विसेज पर खर्चा करना, जो आपने कंजप्शन एक्सपेंडिचर और इन्वेस्टमेंट एक्सपेंडिचर किया। In fact these three activities are the lifeline of the economy. यही तीनों एक्टिविटीज एक इकोनॉमी की लाइफलाइन है, इसके बिना आपकी इकोनॉमी जो है वो वर्कआउट नहीं करेगी। क्लियर है मेरी बात? तो तीन एग्जाम्पल आपने या तीन चीज़ें आपने यहाँ पर स्टडी करी। एक आपने यहाँ पर ये गुड्स एंड सर्विसेज को मैन्युफैक्चर किया। गुड्स एंड सर्विसेज को मैन्युफैक्चर करने का मतलब कि आपने यहाँ पर सामान बनाया, फिर आपने इनकम जनरेट करी और फिर आपने उस इनकम को कहीं ना कहीं खर्च कर दिया गुड्स एंड सर्विसेज पर। क्लियर मेरी बात? इसके बाद it is difficult to trace the beginning of these activities. तो इसे डिफिकल्ट है इसे पता करना कि पहले कौन सी चीज़ हुई, बाद में कौन सी चीज़ हुई, लेकिन it is impossible to predict their end. तो इसकी शुरुआत करना भी मुश्किल है या शुरुआत को पता करना मुश्किल है, और इसको से आप ये भी कह सकते हो कि इसका अंत पता करना भी मुश्किल है। ये बिल्कुल वैसा ही एग्जाम्पल है कि भाई पहले मुर्गी आई या अंडा आया, तो ये बिल्कुल ऐसा ही आपका सिस्टम है। तो production, income and expenditure are the flow variables, these have been in existence like a circle, जिसकी कोई शुरुआत और कोई अंत नहीं होता। सर्कुलर फ्लो की डेफिनेशन आपको यहाँ से मिल जाती है, मैं इसको इंपॉर्टेंट मानता हूँ। Refers to the unending flow of activities, production, income generation and expenditure among the different sectors between producer and household. तो देखो थ्री फेजेस उसने बताए। सबसे पहला फेजेस उसने बताया है production of goods and services, इससे आपकी जनरेट होने वाली है इनकम, आप इस इनकम को डिस्ट्रीब्यूट करने वाले हो फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन में, rent wages, rent wages interest और प्रॉफिट के रूप में। और जब ये पैसा हाउस होल्ड सेक्टर के पास पहुंच जाएगा, हाउस होल्ड सेक्टर इसको खर्च करेगा, डिस्पोज करेगा ऑन गुड्स एंड सर्विसेज। तो यही तीन फ्लो चलते रहते हैं। तो देखो लिखता है production of goods and services को जनरेशन ऑफ इनकम, सामान बनाओगे तो इनकम जनरेट होगी, इनकम से खर्चे जनरेट होंगे, by generating the demand expenditure one again cause production. और जब खर्चे करोगे तो ये पैसे प्रोड्यूसर के पास पहुंच जाएंगे, फिर से प्रोड्यूसर डिमांड की वजह से और सामान बनाएगा, कॉन्सिक्वेंटली ये चलता रहेगा। The flow of production income are circularity, no beginning और एंड, इसलिए हम इसे सर्कुलर फ्लो भी कहते हैं। क्लियर?
इसके बाद फिर से वही फेजेस ऑफ प्रोडक्शन। प्रोडक्शन के अंदर हम क्या करने वाले हैं, चीज़ों की कीमत ऐड करने वाले हैं। कीमत ऐड का मतलब आज मैंने कोई सामान या रॉ मटेरियल सौ रुपये का ख़रीदा और मैंने उसको पाँच सौ रुपये का बनाकर बेच दिया, तो मैंने उसके अंदर कितनी कीमत ऐड करी, चार सौ। यही मेरी इनकम जनरेशन है। तो बेसिक यहाँ पर कहता है कि जो मैं वैल्यू ऐड करता हूँ, जितना मैं सामान जो है वो बनाकर बेचता हूँ, वही है मेरी वैल्यू एडिशन। तो phases of production is a circular flow, means process of value addition by the production sector by hiring purchase sectors of productions. तो बेसिकली एक प्रोडक्शन सेक्टर हाउस होल्ड सेक्टर से क्या कर रहा है, फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन ले रहा है। फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन ले रहा है तो उसी की वजह से वो सामान को, अ, प्रोड्यूस कर पा रहा है, चीज़ों में वैल्यू ऐड कर पा रहा है। तो ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पर स्टडी करनी है। The factor inputs along with non-factor inputs like raw material for the production of goods and services. Goods and services are produced for the satisfaction of human wants. तो आप यहाँ पर क्या करने वाले हो, सेटिस्फैक्शन ऑफ ह्यूमन वांट्स के लिए आप सामान मैन्युफैक्चर करते हो और वही सामान आप जाकर आगे प्रोवाइड कर देते हो। There is no end of the production. यहाँ पर इस प्रोसेस ऑफ प्रोडक्शन का कोई एंड नहीं है। दूसरा फेज आपके पास इनकम जनरेशन आ जाता है। आज आपने यहाँ पर फैक्टर सर्विसेज प्रोवाइड करी हैं जाके, तो बदले में आपको फैक्टर इनकम मिला है, वही है आपका फैक्टर इनकम। इसके बाद from a view point of household these are the income and thus the income generation is a consequence of production of goods. Now value addition is converted into factor income. तो जितना सामान आप बनाकर आए थे, जितनी वैल्यू ऐड कर कर आए थे, उतना ही आपको प्रोड्यूसर ने पैसे दे दिए, वो आपकी इनकम का हिस्सा बन चुका है। अब ये इनकम आपके पास है तो आप इसको क्या करने वाले हो, खर्च करने वाले हो। अब आप चाहो तो कंजप्शन एक्सपेंडिचर, खाने पीने का सामान खरीद सकते हो, और आप चाहो तो इसे बिजनेस में इन्वेस्ट कर सकते हो। तो purchase of final goods by household बनेगा consumption expenditure, purchase of final goods by the producer वो आपका बनने वाला है इन्वेस्टमेंट एक्सपेंडिचर। अल्टीमेट खर्चे तो ये पैसे होने ही होने हैं। क्लियर? इसके बाद मैं इस वाले पॉइंट को बहुत इंपॉर्टेंट मानता हूँ, ट्रिपल आइडेंटिटी। कई बार मुझे समझ में नहीं आता यहाँ पर हुआ क्या, तो आप यहाँ पर इसको ऐसे समझो कि आप प्रोड्यूसर के पास गए थे, हज़ार रुपये का सामान बनाकर आए, उसने आपको हज़ार रुपये इनकम जनरेशन में दे दिए, ठीक है, यानी कि उसने आपको हज़ार रुपये की तनख्वाह दे दी, और अब आप यहाँ पर वो हज़ार के हज़ार रुपये खर्च कर दोगे। तो इसलिए यहाँ पर कहता है कि आपका प्रोडक्शन जो है, जितना सामान बना उतनी ही इनकम जनरेट हुई और उतना ही आप खर्चा करने वाले हो। बट यहाँ पर आप कुछ अजम्पशंस भी लोगे तब जाकर ये बात आपके बिल्कुल प्रूव होगी। अभी आपको सिर्फ क्या समझना है, आपने हज़ार रुपए का सामान बनाया, प्रोड्यूसर ने आपको हज़ार रुपए की तनख्वाह दे दी और वो तनख्वाह आपके पास है। अब जब प्रोड्यूसर आपको हज़ार रुपए का सामान बेचेगा तो आप वो गुड्स एंड सर्विसेज पर खर्च कर दोगे और वो पैसा फिर से प्रोड्यूसर के पास पहुंच जाएगा। तो तीनों चीजें आप यहां पर एक दूसरे के बराबर हैं। क्लियर है मेरी बात?
ये वाला डायग्राम हम बिल्कुल क्लियर कट स्टडी कर चुके हैं। देखो यहाँ पर आपने क्या किया, <clears throat> एक्स, ये रहा सेल ऑफ फैक्टर सर्विसेज आपने यहाँ पर दी 10 करोड़ रुपए, और बदले में आपके यहाँ पर आपका जो एक्सपेंडिचर हो गया 10 करोड़, उसके बाद सेल हो गया 10 करोड़, तो पूरी इकोनॉमी में सिर्फ वो 10 करोड़ रुपए ही घूम रहे हैं। ये है आपका ट्रिपल आइडेंटिटी। यहाँ पर तीनों चीज़ें एक दूसरे के बराबर हैं, यही है आपकी triple identity. Assumption of the model. Assumption क्या है? अभी अभी मैंने कहा ना, ये प्रैक्टिकल लाइफ में पॉसिबल नहीं कि आपके पास 1000 रुपए कमाए हैं तो आप 1000 के 1000 खर्च कर दोगे, ऐसा नहीं होता। इसलिए इसने क्या ले ली, अजम्पशंस। कह रहे हैं यहाँ पर सिर्फ दो ही सेक्टर हैं, प्रैक्टिकल लाइफ में दो नहीं होते, गवर्नमेंट भी होता है। तो यहाँ पर सिर्फ ये दो सेक्टर ले रहा है, एक तो हाउस होल्ड और एक producer. The household spend entire income. वो कह रहा है कि हाउस होल्ड अपने हज़ार के हज़ार रुपए खर्च कर रहे हैं भाई, यहाँ पर कोई सेविंग नहीं है। इसलिए अजम्पशन लेनी पड़ी क्योंकि प्रैक्टिकल लाइफ में हम अपने सारे पैसे खर्च नहीं करते, कुछ पैसे जोड़कर भी रखते हैं। The domestic economy is a closed economy. जो डोमेस्टिक इकोनॉमी है वो आपकी क्लोज्ड इकोनॉमी है। There are no export and imports, यहाँ पर कोई भी एक्सपोर्ट और इंपोर्ट्स नहीं है। There is no government in the domestic territory, और यहाँ पर आपकी गवर्नमेंट भी नहीं है, और जब गवर्नमेंट नहीं है ना तो टैक्सेस होंगे ना तो सब्सिडीज होंगी। क्लियर? ऑब्जर्वेशन में फिर से वही लिख रहा है, 10, अ, फैक्टर पेमेंट जितनी थी उतनी ही वैल्यू ऐड हुई, उसके बाद जितनी प्रोडक्शन हुई उतने ही खर्चे हुए, इसलिए वैल्यू एडिशन, इनकम जनरेशन और expenditure of goods and services एक दूसरे के बराबर हैं। इसी को हम कहते हैं triple identity, hence it is called triple identity. Money flow are just monetary expansion of real flow. Real flow होता है तभी मनी फ्लो होता है। One can observe that circular flow model value added is converted into income and income is converted into expenditure. In this conversion process which keeps circular flow always in a state of circularity. तो सामान बनेगा, इनकम जनरेट होगी, इनकम जनरेट होगी तो खर्चे होंगे, ये चलता रहेगा और ये रूल है, ये सर्कुलरिटी बनी रहेगी। इसके बाद आपके पास आ जाता है significance of circular flow of model. फायदे क्या है भाई सर्कुलर फ्लो के, इतना माथा पच्ची कर ली, क्या फायदा है इसका? सबसे पहले आप यहां पर यह पता कर सकते हो कि आपके देश में कितनी इनकम जनरेट हुई, ये आप सबसे पहले यहां पर पता कर सकते हो। तो कैलकुलेशन ऑफ national income आपको यहाँ पर पता लग जाएगी। तो national income the sum total of factor income like rent, wages, interest, profit flow from producer to household in a country. तो आपके देश में कितनी इनकम जनरेट हो रही है, लोग कितना पैसा कमा रहे हैं, ये आपको इस सर्कुलर फ्लो की वजह से पता लग जाएगा। उसके बाद यहाँ पर आपको एक चीज और इंपॉर्टेंटली पता लग जाएगी, और वो क्या है कि एक सेक्टर दूसरे सेक्टर पर कैसे डिपेंड करता है, इंटरसेक्टोरल डिपेंडेंस के बारे में पता लग जाएगी। All the circular flow model helps to understand among the different sector of the economy. We learn how consumer depend on producer and how producer depends on consumer. Clear है मेरी बात? यहाँ तक हमारा ये चैप्टर कंप्लीट हो जाता है। इसके बाद हम मिलते हैं national income में। बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है, बहुत इजी तरीके से कराने वाला हूं और बहुत ही इंटरेस्टिंग तरीके से आपको वो चैप्टर कराने वाला हूं। Thank you.